इसमें से आपको चार या पांच क्वेश्चन, आपकी कोई भी एग्जाम हो, अभी पंद्रह या दस दिन बाद SSC cgl की एग्जाम आने वाली है, चार या पांच क्वेश्चन यहां से मिलने वाले हैं। नमस्कार बच्चों, POWER MIND के डिजिटल प्लेटफॉर्म में आप सभी का स्वागत है। आज का सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज हम पढ़ने वाले करंट अफेयर, वो सारी करंट अफेयर जो आपकी आने वाली एग्जाम में आपको दिखनी है, चाहे आप SSC की एग्जाम दे रहे हो, चाहे आप Bank की एग्जाम दे रहे हो, चाहे आप Railway की एग्जाम दे रहे हो, आप किसी भी चीज की एग्जाम दे रहे हो, करंट अफेयर का आना स्वाभाविक है। और ये जो करंट अफेयर हम पढ़ रहे हैं लास्ट की, ठीक है, इसमें से चार या पांच क्वेश्चन आपको हर एक एग्जाम में देखने को मिलेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़े, एक चीज आपको पता होना चाहिए, जब भी आप एग्जाम की तैयारी करो तो एक बात अपने माइंड में ध्यान रखना, एक तो होता है तिरंगा जिसको हम फहराते हैं और एक होता है तिरंगा जो आपकी डेस्क पर आप देखना चाहते हैं, ठीक है। तो जब भी आप शुरुआत करो, सोचो मत, शुरुआत करो। भाई सोचना क्या है, अगर आपको कोई काम करना है तो उसको काम करना स्टार्ट कर दो, सोचने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। सोचो मत, शुरुआत करो, वादा मत करो, साबित करके दिखाओ। आए दिन हम रोज वादा करते हैं, यहां तक कि हम सुबह चार बजे उठने का भी वादा करते हैं कि भाई सुबह रोज चार बजे उठ के पढ़ूंगा, लेकिन अलार्म बजता रहता है और हम सोते रह जाते हैं। तो ठीक है, क्या करना है, वादा ना करना, साबित करना है। और बताओ मत किसी को, करके दिखाओ। अपनी कॉपी के पेज के पीछे लिख लो जो भी आपकी ख्वाहिश है कि मैं ये बनना चाहता हूं, अपनी कॉपी के पेज के पीछे लिख लो, किसी को बताना नहीं है, ठीक है। मेहनत इतनी खामोशी से करो कि जब सफलता मिले तो वो आपके लिए शोर मचा दे। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, सबसे पहले हम देखेंगे नेशनल लेवल की इंपॉर्टेंस, मतलब राष्ट्रीय स्तर की करंट अफेयर्स जो हमारे देश के अंदर मामले चल रहे हैं उनसे संबंधित करंट अफेयर। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने, home minister, union home corporation minister Amit Shah ने लॉन्च किया है MBBS course. MBBS course launch किया है अमित शाह ने। एमबीबीएस कोर्स, अभी तक एमबीबीएस कोर्स केवल इंग्लिश में चलता था, आपको पता है, लेकिन पहली बार देश में एमबीबीएस कोर्स हिंदी में चलेगा। किस राज्य में चलेगा? ये चलेगा भोपाल के अंदर। ध्यान देना बच्चों, पहला एमबीबीएस कोर्स भारत में लॉन्च किया जा रहा है, कौन से राज्य में? मध्य प्रदेश के भोपाल डिस्ट्रिक्ट के अंदर, ठीक है। इसके अलावा आपको एक बात पता होनी चाहिए कि अमित शाह हमारे होम मिनिस्टर है, अमित शाह हमारे गृह मंत्री है, अमित शाह हमारे गृह मंत्री है। भोपाल किसकी कैपिटल है? भोपाल कैपिटल है मध्य प्रदेश की। अमित शाह हमारे होम मिनिस्टर है, भोपाल कैपिटल है मध्य प्रदेश की। और जो अमित शाह की कॉन्स्टिट्यूएंसी है, निर्वाचन है, वो है, निर्वाचन का मतलब उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी जहां से वो चुनकर आते हैं वो है गांधीनगर। ये भी आपको ध्यान होना चाहिए कि हमारे जो होम मिनिस्टर है अमित शाह, उनका निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? उनका निर्वाचन क्षेत्र है गांधीनगर, ठीक है, गुजरात में पड़ता है गांधीनगर। अमित शाह के बेटे हैं एक जय शाह, जय शाह को बनाया गया है बीसीसी का, बीसीसीआई, बीसीसीआई का सेक्रेटरी बनाया गया है जय शाह को।
जय शाह अमित शाह के बेटे हैं और इनको बीसीसीआई का सेक्रेटरी बनाया गया है। ठीक है, आपको पता होना चाहिए एमबीबीएस कोर्स कहां लॉन्च हुआ है, भोपाल के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके आना है, who has inaugurated the PM Kisan Samman Sammelan 2022 at Indian Agriculture Research Institute in New Delhi. मतलब नई दिल्ली में भारतीय कृषि अनुसंधान में पीएम किसान सम्मान सम्मेलन 2022 का उद्घाटन किसने किया है? किसने किया है इसका उद्घाटन, यह भी आपको पता होना चाहिए। हमारे जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी है, इन्होंने इनका उद्घाटन किया है। ध्यान देना, हमारे जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी है ये भारत के फोर्टीन्थ प्राइम मिनिस्टर है, चौदहवें प्राइम मिनिस्टर है। सबसे ऊपर है द्रौपदी मुर्मू, ये भारत की फिफ्टींथ प्रेसिडेंट है। द्रौपदी मुर्मू भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति है। इसके नीचे है जगदीप धनखड़। जगदीप धनखड़ भारत के अभी अभी उपराष्ट्रपति बने हैं। कौन से नंबर के? चौदहवें नंबर के या फोर्टीन्थ नंबर के उपराष्ट्रपति बने हैं जगदीप धनखड़। यहां पर नरेंद्र मोदी हमारे प्राइम मिनिस्टर है फोर्टीन्थ नंबर के, और सबसे निचले वाला ऑप्शन है अमित शाह। अमित शाह हमारे गृह मंत्री है। ठीक है, तो पीएम किसान सम्मान सम्मेलन 2022 किसने लॉन्च किया है? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने। और ये पीएम किसान, ये जो पीएम किसान सम्मान सम्मेलन है, पीएम किसान सम्मान सम्मेलन ये लॉन्च किया गया था 2019 में। आपको इसकी डेट याद होनी चाहिए। पीएम किसान सम्मान कब लॉन्च किया था? 24 फरवरी 2019 को। ठीक है बच्चों, ठीक है, 24 फरवरी 2019 को लॉन्च किया गया था। अगर आपको इसका आइडिया बताऊं पीएम किसान सम्मान सम्मेलन, तो इसमें आपको पता है किसानों को हर साल 6000 रुपए मिलते हैं। ठीक है, हर साल 6000 रुपए मिलते हैं, चार महीने की इंस्टॉलमेंट में दो दो हजार, हर चार महीने में दो हजार रुपए अकाउंट में आते हैं। यही वो लॉन्च है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, which state UT launch Kunjap mobile application to prevent cyber crime against children. बच्चों के ऊपर जो साइबर क्राइम होते हैं, साइबर क्राइम का मतलब होता है डिजिटल क्राइम, ठीक है, अश्लील चित्र वगैरह जो होते हैं, ठीक है, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने बच्चों के विरुद्ध साइबर अपराधों को रोकने के लिए Kunj app mobile application launch किया है? तो इस कुंज ऐप मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है केरला की गवर्नमेंट ने। केरला सरकार ने कुंजप ऐप लॉन्च किया है, आपको ध्यान होना चाहिए। केरला के चीफ मिनिस्टर कौन है? केरला के सीएम है पिनारई विजयन। केरला के जो सीएम है वो है पिनारई विजयन। केरला के चीफ मिनिस्टर का नाम है पिनारई विजयन और केरला की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम। तिरुवनंतपुरम क्या नाम है केरला की कैपिटल का? तिरुवनंतपुरम। और केरला के गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान। केरला के गवर्नर हैं आरिफ Mohammad Khan. Who is the governor of Kerala? Arif Mohammad Khan. Next question की तरफ बढ़ते हैं। Which state announce to form state transformation commission to replace planning commission? देखो पहले इंडिया में भी प्लानिंग कमीशन चलता था जिसको हम पंचवर्षीय योजना बोलते थे, उसके बाद में नीति आयोग की स्थापना कर दी गई। वैसे ही उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने भी यह फैसला किया है कि जो स्टेट में प्लानिंग कमीशन चल रहा है, योजना आयोग, उसको वो रिप्लेस करेगी, स्टेट ट्रांसफॉर्मेशन कमीशन उसका नाम रखेगी। किसने किया है ये? उत्तर प्रदेश सरकार ने किया है। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? योगी आदित्यनाथ। ठीक है, उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर है योगी आदित्यनाथ, ये आपको पता होना चाहिए। योगी आदित्यनाथ। और उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। तो उत्तर प्रदेश ने लॉन्च किया है, क्या लॉन्च किया है? State transformation commission, planning commission को रिप्लेस कर दिया है, जैसे हमारी इंडियन गवर्नमेंट ने 2015 में लॉन्च किया था। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। गुजरात वाज डिक्लेयर्ड एज हर घर जल स्टेट। हर घर जल स्टेट मतलब प्रत्येक घर में पानी पहुंचना चाहिए टूटी के माध्यम से। ठीक है, टूटी के माध्यम से हर एक घर में पानी पहुंचना चाहिए। Which of the following UTs had become the first Har Ghar Jal certified union territory in in India? मतलब गुजरात में जो हर घर जल है उसको गुजरात राज्य में घोषित कर दिया गया है। इससे पहले निम्नलिखित में से कौन सा केंद्र शासित प्रदेश देश का पहला हर घर जल प्रमाणित केंद्र शासित प्रदेश बन गया है? यह आपको पता होना चाहिए। किसको बनाया गया है? इसका आंसर है सी, दादर एंड नगर हवेली, दमन एंड दीव। पहला यूटी या पहला केंद्र शासित प्रदेश है ये जहां पर हर घर जल योजना लॉन्च की गई थी, मतलब प्रत्येक घर में यहां पर जल पहुंच गया था। अगर ये तो यूटी है, स्टेट की अगर हम बात करें तो किस स्टेट ने डिक्लेयर किया कि वो हर घर जल बन गया है? उस स्टेट का नाम है गोवा। अगर आपसे ये एग्जाम में पूछ सकता है कि किस यूनियन टेरिटरी या किस केंद्र शासित प्रदेश में हर घर जल योजना सबसे पहले कंप्लीट हुई थी, वो था दादर नगर हवेली दमन एंड दीव। और अगर स्टेट के बारे में पूछ ले तो स्टेट का नाम होगा गोवा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, consider the following statement with reference to Indian urban conclave. मतलब इंडियन अर्बन जो सम्मेलन हुआ है उससे संबंधित कुछ यहां पर जानकारियां दी गई है। पहली जानकारी है, this is a three day event being organised by ministry of housing and urban affair at Rajkot Gujarat. मतलब गुजरात के राजकोट में आवास और शहरी मामले के मंत्रालय द्वारा आयोजित तीन दिन का कार्यक्रम, बिल्कुल सही है, ये तीन दिन का कार्यक्रम गुजरात के राजकोट में रखा गया था।
दूसरा देखो, various materials and process for housing construction suitable for different geoclimatic regions of country was discussed in this conclave. अगर ये अर्बन कॉन्क्लेव है तो यहां पर इस सम्मेलन के अंदर देश के विभिन्न भू जलवायु क्षेत्रों के लिए उपयुक्त आवास निर्माण के लिए विभिन्न सामग्री और प्रक्रियाओं पर विचार विमर्श किया जाएगा। ठीक है, इसको किसने इनॉग्रेट किया था? एक बात और जान लेना, इसको इनॉग्रेट किया था प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने। तो इसका ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा, बोथ ए एंड बी। क्या आंसर हो जाएगा इसका? ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। दोनों ही बातें सही लिखी गई है इसके अंदर। और इसको इनॉग्रेट किसने किया था? इसका शुभारंभ किया था पीएम मोदी ने। किसका? Indian urban conclave. Indian urban conclave का शुभारंभ किया था पीएम मोदी ने। पीएम मोदी ने इसका शुभारंभ किया था। ठीक है, आगे की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, Prime Minister Narendra Modi has launched mission school for excellence at which of the following state? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने निम्नलिखित में से किस राज्य में मिशन स्कूल ऑफ एक्सीलेंस का शुभारंभ किया है? मिशन स्कूल ऑफ एक्सीलेंस का शुभारंभ किया गया है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा, और यह किया गया है गुजरात के अंदर। ध्यान देना बच्चों, ज्यादातर चीजें गुजरात में हो रही है। ठीक है, तो गुजरात के अंदर मिशन स्कूल ऑफ एक्सीलेंस का उद्घाटन किया है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number 8, government of India will set up branches of National Investigation Agency. ध्यान से देखना इस क्वेश्चन को, इंपॉर्टेंट है। National Investigation Agency in all the states by कब तक? तो गवर्नमेंट ने यह फैसला किया कि वो 2024 तक, 2024 तक सभी राज्यों के अंदर एनआईए की एक एक ब्रांच डाल देगी, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की एक एक ब्रांच डाल देगी। फिलहाल कितने राज्यों में है इस वक्त नेशनल इस वक्त नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी 15 राज्यों में है, मतलब 15 शहरों के अंदर है। आने वाले समय में ये सभी राज्यों में होने वाली है। एनआईए की स्थापना कब की गई थी? एनआईए, ध्यान देना, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की स्थापना 2008 में की गई थी। इस पर ज्यादा जोर दिया गया मुंबई अटैक के बाद। 2008 में मुंबई अटैक हुआ था, उसके बाद इसकी सख्त जरूरत महसूस हुई और एनआईए का निर्माण कर दिया गया। आजकल हर जगह पर एनआईए छापे मारती है। अगर हम इसके डायरेक्टर जनरल की बात करें, एनआईए का डायरेक्टर जनरल कौन है, तो यह है दिनकर गुप्ता।
एनआईए के डायरेक्टर जनरल है दिनकर गुप्ता। एनआईए की शुरुआत की गई थी 2008 के अंदर, इस वक्त ये 15 राज्यों में है। 2024 तक गवर्नमेंट ने कहा है कि ये भारत के प्रत्येक राज्य में होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। कंसिडर द फॉलोइंग। <clears throat> पहला लिखा हुआ है President Draupadi Murmu has appointed Doctor Justice D Y Chandrachud as new Chief Justice of India. बिल्कुल सही बात है, हमारे जो 50वें नंबर के चीफ जस्टिस है, fiftieth CJI Chief Justice of India किसको बना दिया गया है? ये बना दिया गया है डी वाई चंद्रचूड़ को। ये किसको बना दिया गया है? डी वाई चंद्रचूड़ को। पचासवें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, पचासवें भारत के सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ को बना दिया गया है। कौन से नंबर के हैं? पचासवें नंबर के। He will succeed the present Chief Justice of India Uday Umesh Lalit. बिल्कुल सही बात है। इनसे पहले जो हमारे चीफ जस्टिस थे उनचासवें नंबर के फोर्टी नाइन्थ सीजेआई, वो थे उदय उमेश ललित। उदय उमेश ललित उनचासवें नंबर के चीफ जस्टिस थे उदय उमेश ललित, उनको रिप्लेस कर दिया है डीवाई चंद्रचूड़ ने। पचासवें सीजेआई बन गए इंडिया के। मतलब दोनों ही बातें सही लिखी गई है। Option C is the correct answer of this question. Next question की तरफ बढ़ते हैं। Prime Minister Narendra Modi has launched Mission Life at which of the following state? Mission Life को लॉन्च किया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। Mission Life, life style for environment, life की फुल फॉर्म है, यह भी आपसे पूछी जा सकती है। Life style for environment, life style for environment, L I F E, life, life style for environment कहां पे लॉन्च किया गया है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा? ये गुजरात के अंदर लॉन्च किया गया है। ठीक है, इस वक्त पिछले एक महीने से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुजरात में ही है। गुजरात में जो हमारा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है केवाडिया, वहां पर यह लॉन्च किया गया है। कहां पे लॉन्च किया गया है? केवाडिया के अंदर। ठीक है, केवाडिया में लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which village is India was declared by PM Modi as the country's first twenty four into seven powered village? ध्यान देना इस क्वेश्चन पे, बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत का पहला ऐसा गांव जहां पर 24 घंटे सोलर बिजली आएगी, 24 घंटे वहां पर बिजली मिलेगी सोलर एनर्जी से। ठीक है, कौन सी जगह है वो? वो है मोडेरा, वो है मोडेरा गांव। और मोडेरा गांव कहां पड़ता है ये आपको पता होना चाहिए। मोडेरा गांव पड़ता है गुजरात के अंदर। मोडेरा, मोडेरा गांव पड़ता है मेहसाना जिले में, मोडेरा गांव मेहसाना जिला, और यह मेहसाना जिला कहां पड़ता है? गुजरात के अंदर। तो भारत का ऐसा पहला गांव मोडेरा गांव है जहां पर 24 घंटे सोलर एनर्जी मिला करेगी गांव वालों को। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Prime Minister Narendra Modi has inaugurated fourth Vande Bharat Express train. अब तक 3 लॉन्च की जा चुकी है, ये चौथी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन है। In which of the following state, किस स्टेट में इसको लॉन्च किया गया है? तो ध्यान देना बच्चों, इसको लॉन्च किया गया है हिमाचल प्रदेश के अंदर। जो चौथी वंदे भारत ट्रेन है इसको लॉन्च किया गया है हिमाचल प्रदेश के अंदर, और हिमाचल प्रदेश के अंदर भी कहां? ऊना डिस्ट्रिक्ट में, ऊना डिस्ट्रिक्ट, ऊना जिला। ये चलेगी ऊना जिले से, हिमाचल प्रदेश के ऊना डिस्ट्रिक्ट से लेकर दिल्ली तक। ठीक है, आपको पता है अभी हमने आजादी के अमृत उत्सव मनाया है, 75 साल कंप्लीट हो गए हैं। इन 75 सालों में हमने टारगेट रखा था कि हम 2023 तक 75 वंदे भारत ट्रेन बना लेंगे। ठीक है, ये पॉसिबल नहीं है कि हम 2023 तक 75 वंदे भारत ट्रेन बना ले, लेकिन फिर भी गवर्नमेंट कोशिश कर रही है। हमारी जो पहली वंदे भारत ट्रेन थी वो कहां से कहां चली थी? दिल्ली से वाराणसी। पहली वंदे भारत ट्रेन, पहली वंदे भारत ट्रेन कहां से कहां चली थी? दिल्ली से वाराणसी 2019 में। 2019 में चली थी दिल्ली से लेकर वाराणसी तक। दिल्ली से लेकर वाराणसी तक पहली वंदे भारत ट्रेन, जिसको पहले ट्रेन 18 के नाम से भी जाना जाता था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, which city is host of the heads of mission conference organised by the Ministry of External Affairs? विदेश मंत्रालय द्वारा आयोजित मिशन प्रमुखों का सम्मेलन, विदेश मंत्रालय द्वारा आयोजित मिशन प्रमुखों का सम्मेलन कहां पर यह किया गया है? गांधीनगर में, गुजरात में, केवाडिया गुजरात के अंदर। यहां पर 118 देशों की, लगभग 118 देशों के हाई कमिश्नर और एम्बेसडर, एम्बेसडर मौजूद थे, मतलब राज, राजदूत या जो उच्च आयुक्त है वो यहां पर मौजूद थे। कहां पर यहां पर मीटिंग हुई थी? ये मीटिंग हुई थी केवाडिया गुजरात के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Where did President Draupadi Murmu launched Her Start? Her Start एक स्टार्टअप का नाम है। An initiative aimed at supporting woman led startup. महिलाओं के स्टार्टअप को सपोर्ट करने के लिए द्रौपदी मुर्मू ने हर स्टार्ट को लॉन्च किया है। तो द्रौपदी मुर्मू ने हर स्टार्ट को लॉन्च कहां पर किया है? यह किया है अहमदाबाद गुजरात के अंदर। अहमदाबाद गुजरात।
हर स्टार्टअप बनाया गया है, किसके द्वारा बनाया गया है? हर स्टार्टअप गुजरात यूनिवर्सिटी के द्वारा बनाया गया है। हर स्टार्टअप को लॉन्च किसने किया है? हमारी प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने। कहां पर लॉन्च किया है? गुजरात के अहमदाबाद शहर में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कंसिडर द फॉलोइंग, ठीक है, regarding migration monitoring system. Migration का मतलब क्या होता है? प्रवासित, एक जगह से दूसरी जगह पर भ्रमण करना, ठीक है। पहला है India's first migration monitoring system has been inaugurated in Mumbai. Mumbai में भारत के पहले माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम का उद्घाटन किया गया है। मुंबई में भारत के पहले मॉनिटरिंग सिस्टम का उद्घाटन किया गया है, बिल्कुल सही बात है, मुंबई में उद्घाटन किया गया है। The system has been developed by the department of women and child development. यह प्रणाली महिला एवं बाल विकास विभाग के द्वारा विकसित की गई है, बिल्कुल सही बात है। वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट इसको डेवलप किया है। It is aimed at providing updated information on migrated pregnant lactating mothers and children instantly on the single system. क्या मतलब है इसका? इसका उद्देश्य जो प्रवासी गर्भवती महिलाएं हैं, जो भी टूरिस्ट हमारे देश में घूमने आते हैं, जो भी गर्भवती महिलाएं हैं, उनके साल संभाल के लिए, उनकी देखरेख के लिए एक सिंगल विंडो प्रोवाइड करवाना इसका मुख्य उद्देश्य है, ठीक है। तो यहां पर तीनों के तीनों ऑप्शन सही हो जाएंगे जो ऊपर लिखे गए थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 कहता है operation Chakra. Operation Chakra which was seen in the news recently is associated with which institution? हाल ही में चर्चा में रहा ऑपरेशन चक्र किस संस्था से जुड़ा हुआ है? लिखना बच्चों इसको, ये जुड़ा हुआ है, किससे जुड़ा हुआ है? ये जुड़ा हुआ है सीबीआई से, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन से। किससे जुड़ा हुआ है? सीबीआई ने ऑपरेशन चक्र चलाया है। क्यों चलाया है? गोल्ड को और कैश को पकड़ने के लिए, ठीक है। जितने भी अवैध गोल्ड या कैश होता है उसको पकड़ने के लिए चलाया है। सीबीआई की स्थापना की गई थी 1 अप्रैल 1973। सीबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1973 में की गई थी। अगर सीबीआई के अगर हम डायरेक्टर जनरल की बात करें तो यह है सुबोध कुमार जायसवाल। तिरसठ कर लेना इसको। इसके जो डायरेक्टर जनरल है वो है Subodh Kumar Jaiswal. Subodh Kumar Jaiswal. Operation Chakra CBI central bureau of investigation ने लॉन्च किया है। सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन की स्थापना 1 अप्रैल 1963 में हुई थी। <clears throat> अगर सीबीआई न्यूज में है तो हमें इसका डायरेक्टर जनरल भी पता होना चाहिए कौन है। Subodh Kumar Jaiswal is the director general of CBI. Next question, which union ministry organised the saga of freedom known as lesser known struggle exhibition? मतलब किस केंद्रीय मंत्रालय ने स्वतंत्रता की गाथा ज्ञात और कम ज्ञात संघर्ष प्रदर्शनी का आयोजन किया है? ध्यान देना बेटा, इस प्रदर्शनी को आयोजित किया है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने इसको आयोजित किया है, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, रक्षा मंत्री कौन है? राजनाथ सिंह। हमारे रक्षा मंत्री है राजनाथ सिंह। कल्चर मिनिस्टर है जी किशन रेड्डी। हमारे जो कल्चर मिनिस्टर है वो है जी Kishan Reddy. Ministry of home affairs, home minister कौन है? अमित शाह। हमारे होम मिनिस्टर है अमित शाह। और ministry of external affairs S Jaishankar. आपको पता होना चाहिए, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, कल्चर मिनिस्टर या संस्कृति मंत्री कौन है? G Kishan Reddy. Ministry of home affairs Amit Shah और ministry of external affairs Jaishankar. इसको किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? इसको लॉन्च किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों, ध्यान देना। CII and IOCL has launched the launch a crop residue management initiative Vayu Amrit. देखो, इसको लॉन्च करने के पीछे सबसे बड़ा रीजन है, आप आए दिन सुनते हैं कि दिल्ली के अंदर पॉल्यूशन बहुत ज्यादा है। पंजाब और हरियाणा में फसल काटने के बाद जो नीचे डंठल बच जाते हैं उसको जलाते हैं और उससे ज्यादा बहुत ज्यादा पॉल्यूशन होता है, जिसको पराली जलाना कहते हैं। तो उससे बचने के लिए वायु अमृत नाम का इनिशिएटिव लॉन्च किया गया है। वायु अमृत नाम का इनिशिएटिव कहां पर लॉन्च किया गया है? नागरी विलेज, ठीक है, नागरी विलेज पंजाब में, पंजाब में है नागरी विलेज, नागरी गांव। जिला कौन सा है? संगरूर, संगरूर नाम का जिला है। और स्टेट कौन सा है? पंजाब। स्टेट का नाम है पंजाब। पंजाब के नागरी गांव में जिला कौन सा है? संगरूर जिला। और स्टेट कौन सा है? पंजाब। यहां पर वायु अमृत लॉन्च किया गया है, ठीक है। अब अगर यहां पर बात करें सीआईआई की, confederation of Indian, confederation of Indian industry, इसकी स्थापना हुई थी सीआईआई की। सीआईआई की बात कर लेते हैं पहले। इसकी स्थापना हुई थी, सीआईआई की स्थापना हुई थी नाइनटी, 1895 में। सीआईआई की स्थापना हुई थी 1895 में। बच्चों ध्यान देना, इसका हेडक्वार्टर है दिल्ली में, हेडक्वार्टर है दिल्ली में। और इसके जो चेयरमैन है वो है संजय बजाज, संजीव बजाज है इसके चेयरमैन।
Confederation of confederation of Indian industry, ठीक है, इसकी स्थापना अठारह में, हेडक्वार्टर दिल्ली में, और इसके जो चेयरमैन है वो है संजीव बजाज। इसके बाद बात करते हैं आईओसीएल की। IOCL Indian Oil Corporation Limited, इसकी स्थापना की गई थी, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड की स्थापना की गई थी 1959 में। 1959 में लिखना बच्चों। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? आईओसीएल का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में, ठीक है, न्यू दिल्ली इसका भी हेडक्वार्टर दिल्ली में ही है। और इसके जो चेयरमैन है, ठीक है, इसके चेयरमैन है श्रीकांत माधव वैद्य। श्रीकांत माधव वैद्य। आईओसीएल की स्थापना 1959 में, हेडक्वार्टर दिल्ली, और इसके जो चेयरमैन है वो है श्रीकांत माधव वैद्य। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। The Election Commission has launched a year long voter awareness program. Voter awareness program मतलब वोटिंग देने के लिए, जागरूकता फैलाने के लिए, ऑन ऑल इंडिया रेडियो, ठीक है, ऑल इंडिया रेडियो पर। What is the name of the program? निर्वाचन आयोग ने आकाशवाणी पर एक वर्ष तक चलने वाला मतदाता जागरूकता कार्यक्रम प्रस्तुत किया है। क्या नाम है इस मतदाता जागरूकता प्रोग्राम का नाम? इसका मतलब है मतदाता जंक्शन। इसका नाम है मतदाता जंक्शन। इलेक्शन कमिश्नर ने, इलेक्शन कमीशन ने ऑल इंडिया रेडियो पर, वो भी ध्यान रखना, किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? इलेक्शन कमीशन के द्वारा। किसके थ्रू लॉन्च किया गया है? ऑल इंडिया रेडियो के द्वारा लॉन्च करवाया गया है। और इसका नाम है मतदाता जंक्शन। मतदाता जंक्शन। हमारे जो twenty fifth chief election commissioner है, twenty fifth chief election commissioner, chief election commissioner, ठीक है, मुख्य चुनाव आयुक्त हमारे 25वें, उनका नाम है राजीव कुमार। यह भी आपको पता होना चाहिए, जो हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त है ट्वेंटी फिफ्थ कौन है? राजीव कुमार। उन्होंने मतदाता जंक्शन नाम का वोटिंग अवेयरनेस प्रोग्राम चालू किया है। किसके माध्यम से? ऑल इंडिया रेडियो के माध्यम से। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following state has achieved the top rank in the country under the best performing state category in the Pradhan Mantri Awas Urban Scheme? निम्नलिखित में से किस राज्य ने प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना, प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने पर राज्यों की श्रेणी में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो लिखना बच्चों, सबसे पहला स्थान प्राप्त किया है यूपी ने, उत्तर प्रदेश ने। दूसरा स्थान प्राप्त किया है मध्य प्रदेश ने। पहला स्थान प्राप्त किया है यूपी ने, दूसरा स्थान प्राप्त किया मध्य प्रदेश ने, और तीसरा स्थान प्राप्त किया है आंध्र प्रदेश ने। तीसरा स्थान प्राप्त किया है आंध्र प्रदेश ने। अगर हम इसकी बात करें प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी की, तो इसकी स्थापना हुई थी 25 जून 2015 को।
25 जून 2015 को स्थापना हुई थी प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना की, ठीक है। इंपॉर्टेंट डेट है 25 जून 2015। अगर ये, अगर ये योजना न्यूज में है तो हमें ये योजना कब लॉन्च हुई थी वो भी पता रहना चाहिए, ठीक है। पहले नंबर पे यूपी, दूसरे पे मध्य प्रदेश, तीसरे पे आंध्र प्रदेश, तो इसका आंसर क्या है? Uttar Pradesh, option D. Next question की तरफ बढ़ते हैं। अब हम देखते हैं इंटरनेशनल लेवल के करंट अफेयर्स। अब तक हम इंडियन करंट अफेयर्स पढ़ रहे थे, हमारे आंतरिक मामले जो हमारे देश में आए दिन घटना हो रही है। अब हम पढ़ेंगे इंटरनेशनल लेवल की अंतरराष्ट्रीय करंट अफेयर्स, ठीक है। देखना ध्यान से। पहला क्वेश्चन है, WHO issued a warning for India made cough syrup after death of children in which country? अच्छा, एक कंपनी है भारत की, उस कंपनी का नाम है, उस कंपनी का नाम है मेडियन फार्मास्यूटिकल्स। कंपनी का नाम भी होना चाहिए पता, मेडन फार्मास्यूटिकल्स। मेडन फार्मास्यूटिकल्स ने एक दवाई बनाई थी, उसकी वजह से, कफ सिरप की वजह से छियासठ बच्चों की मृत्यु हो गई है। छियासठ बच्चों की मृत्यु हो गई है किस देश में? जाम्बिया में। जाम्बिया नाम का एक अफ्रीकन देश है, वहां पर छियासठ बच्चों की मृत्यु हो गई है, ठीक है। डब्ल्यू एच ओ ने वार्निंग पेश की है इस कफ सिरप को, स्पेशली इस कंपनी को। अब यहां पर अगर डब्ल्यू एच ओ का जिक्र आया है तो डब्ल्यू एच ओ की बात कर लेते हैं। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना कब की गई थी? डब्ल्यू एच ओ की स्थापना की गई थी सात अप्रैल 1948 को। सात अप्रैल 1948 को डब्ल्यू एच ओ की स्थापना की गई थी। ध्यान देना बच्चों, सात अप्रैल 1948 को डब्ल्यू एच ओ की स्थापना की गई थी। इसका हेडक्वार्टर है जिनेवा में, जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका, जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। और जो इसके डायरेक्टर जनरल है वो है Tedros Adhanom, doctor Tedros Adhanom, doctor Tedros Adhanom W H O के डायरेक्टर जनरल है। सात अप्रैल 1948 को इसकी स्थापना हुई थी। कहां पर है हेडक्वार्टर? जिनेवा में। अभी अभी एक कंट्री है, ठीक है, जिसका नाम है जाम्बिया, वहां पर छियासठ बच्चों की मौत हो गई है। इस वजह से डब्ल्यू एच ओ ने इस कंपनी को क्या दी है? वार्निंग दी है। मेडियन फार्मास्यूटिकल्स इसका नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Israel and which country have agreed resolve a decade old dispute over the control of eastern stretch of Mediterranean Sea. देखो मेडिटेरियन, मेडिटेरियन सी से दो कंट्रीज लगती है, एक का नाम है इजराइल, ठीक है, एक का नाम है इजराइल और एक का नाम है लेबनान। इन दोनों कंट्रीज के बीच में विवाद चल रहा था बहुत सालों से। अब ये दोनों कंट्री मिलकर बैठ चुकी है और इन्होंने इस विवाद को सुलझा लिया है, ठीक है। इजराइल की अगर कैपिटल की बात करें, देखना इजराइल, इजराइल की अगर कैपिटल की बात करें तो इजराइल की कैपिटल है जेरूसलाम। क्या नाम है इजराइल की कैपिटल का? जेरूसलेम, ठीक है। करेंसी का क्या नाम है? Israeli shekel. इजराइल की करेंसी का नाम है इजरायली शेकल। लेबनान की बात कर लेते हैं। लेबनान की जो कैपिटल है उसका नाम है बेरूत। लेबनान की कैपिटल का नाम है बेरूत और लेबनान में जो करेंसी चलती है उसको कहते हैं लेबनीन पाउंड। लेबनियन पाउंड कहा जाता है उसको, करेंसी को। तो दो कंट्रियां हैं इस वक्त बहुत न्यूज में है, इनके 40-50 साल पुराना एक झगड़ा चल रहा था जमीन को लेकर, उनको इन दोनों ने बैठ के सुलझा लिया है। एक है इजराइल और एक है लेबनान, ये आपको पता होना चाहिए, करंट अफेयर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which city is the host of the International Forum on Peace and Security? International Forum on Peace and Security की मीटिंग हुई है, कहां पे हुई है ये? डाकार में हुई है। ये हुई है डाकार में। और ये कौन से नंबर की मीटिंग थी ये भी आपको पता होना चाहिए। Eighth International Forum of Peace and Security, आठवीं अफ्रीका में शांति और सुरक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय मंच, एट्थ। ये डाकार जो आपका दिख रहा है ये सिनेगल, सिनेगल नाम की कंट्री है, उसकी राजधानी है डकार। तो डकार के अंदर हुआ है, क्या हुआ है? अब शांति और सुरक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय मंच का एट्थ सेशन, आठवां सेशन डकार के अंदर हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। European Parliament has approved a new rule that will introduce a single charging port for mobile phone, tablet and cameras, ठीक है, by which in the year, ठीक है। देखो, यूरोपियन संसद ने एक नए नियम को मंजूरी दी है। यूरोपियन संसद ने एक नए नियम को मंजूरी दी है जो यूरोपियन संघ में किस वर्ष तक मोबाइल, टैबलेट और कैमरों के लिए एकल चार्जिंग पोर्ट पेश किया जाएगा। मतलब चाहे मोबाइल हो, टैबलेट हो, कैमरा हो, एक ही चार्जिंग पोर्ट से सबको आप आराम से चार्ज कर सकते हैं। कब तक? 2024 तक। पूरे के पूरे यूरोप में सिंगल चार्जिंग सिस्टम आने वाला है। कैमरा हो, टैबलेट हो या आपका फोन हो, आप एक ही पोर्ट से सबको चार्ज कर सकते हैं, ठीक है। <clears throat> यूरोपियन पार्लियामेंट की बात आई है तो यहां पर यूरोपियन यूनियन की बात करना जरूरी है। यूरोपियन यूनियन में 27 देश है, ध्यान देना, यूरोपियन यूनियन में टोटल 27 कंट्रीज है और इसकी स्थापना हुई थी 1993 में। यूरोपियन यूनियन की स्थापना की गई थी 1993 में और यूरोपियन यूनियन का हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स में। हेडक्वार्टर या मुख्यालय ब्रुसेल्स, हेडक्वार्टर या मुख्यालय यूरोपियन यूनियन का ब्रुसेल्स में और ब्रुसेल्स पड़ता है बेल्जियम में।
ध्यान देना बच्चों, पार्लियामेंट ने लॉन्च किया कि 2024 तक सिंगल, सिंगल चार्जिंग सिस्टम आना है मोबाइल फोन, कैमरा, टैबलेट के लिए, एक से सब चार्ज हो जाएंगे। यूरोपियन यूनियन में टोटल 27 कंट्रीज है, कई बार क्वेश्चन आ चुका है। इसकी स्थापना 1993 में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स बेल्जियम में। ब्रुसेल्स बेल्जियम में इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which country has been elected as the president of International Solar Alliance? International Solar Alliance का प्रेसिडेंट किस कंट्री को नियुक्त किया गया है? Very very important question. International Solar Alliance का जो अध्यक्ष है वो भारत को नियुक्त किया गया है। किसको नियुक्त किया गया है? इंटरनेशनल सोलर अलायंस का अध्यक्ष भारत को नियुक्त किया गया है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस की स्थापना भारत में की गई थी 2015 के अंदर। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है या मुख्यालय कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है गुरुग्राम में। इंटरनेशनल सोलर अलायंस, अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन की स्थापना 2015 में भारत में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर है गुरुग्राम के अंदर और इसके डायरेक्टर जनरल है अजय माथुर। अजय माथुर इसके डायरेक्टर जनरल है, इस बात का आपको पता होना चाहिए। और अब तक इंटरनेशनल सोलर अलायंस में 109 कंट्री जुड़ चुके हैं। वैसे तो 121 कंट्री जुड़ चुके हैं, लेकिन सिग्नेचर करके ऑफिशियली 121 ने हाँ की है, ऑफिशियली 109 मेंबर है अब तक, जब तक मैं आपको ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, मतलब जब तक मैं ये वीडियो बना रहा हूं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। The World Bank has appointed who among the following as the chairman of Court of Arbitration regarding the, छूट तो नहीं गया कुछ, ठीक है। The World Bank has appointed who among the following as the chairman of the Court of Arbitration regarding the disagreement between India and Pakistan on Indus Water Treaty. ध्यान से समझना, इंडस वाटर ट्रीटी का यहां पर जिक्र आया है। On Kishanganga and Ratle hydro power project. देखो Kishanganga hydro power project Jammu Kashmir के अंदर चलाया जा रहा है। यहां पर पाकिस्तान को फिर से दिक्कत आने लग रही है, क्योंकि अगर हम हाइड्रो प्रोजेक्ट का निर्माण कर रहे हैं तो उधर थोड़ी पानी की कमी होती रहती है, तो यहां पर फिर से पाकिस्तान ने यहां पर बखेड़ा खड़ा कर दिया है। उसके लिए यूएनओ ने एक आदमी को नियुक्त किया है, उसका नाम है सीन मर्फी। उस आदमी का नाम है शॉन मर्फी। रट लेना इस चीज को, शॉन मर्फी मध्यस्थता करवाएंगे, मतलब मामले को दोनों पार्टियों को बिठाएंगे, भारत के पाकिस्तान को, और मामले को सुलझाने की कोशिश करेंगे। ध्यान देना। अब देखो इंडस वाटर ट्रीटी के अंदर कुछ नदियां हैं, एक है सिंधु, एक है चेनाब और एक है झेलम। तीन नदियां हैं, सिंधु, चेनाब और झेलम। एक है रावी, ब्यास और सतलज।
ध्यान से समझना, ये छह नदियां हैं। इंडस वाटर ट्रीटी की गई थी दो हज़ार उन्नीस सौ साठ के अंदर की गई थी इंडस वाटर ट्रीटी, ध्यान से समझना। दो हज़ार सात में ट्रीटी की गई, इसके आधार पर यह फैसला किया गया कि ये जो तीन नदियां हैं सिंधु, चेनाब और झेलम, इनका अस्सी परसेंट पानी पाकिस्तान को सौंपा जाएगा और भारत केवल बीस परसेंट उपयोग करेगा। इनका अस्सी परसेंट पानी पाकिस्तान के पास जाएगा और बीस परसेंट पानी का उपयोग भारत करेगा। और ये नीचे वाली जो तीन नदियां हैं रावी, ब्यास और सतलुज, इसका अस्सी परसेंट यूज भारत करेगा। और इसमें से ये जो ब्यास है ये तो पूरी पूर्ण रूप से भारत के अंदर ही बहती है, तो ब्यास का पूरा पानी इंडिया ही यूज करेगा। ठीक है, तो इसकी मध्यस्थता करवाई गई है किसके द्वारा? सॉन मर्फी के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। UNESCO has launched a list documenting 50 iconic Indian heritage textiles, thigma and wool tie and dye associated with. UNESCO ने 50 प्रतिष्ठित भारतीय वस्त्रों, थिग्मा या ऊनी टाई और डाई का दस्तावेजीकरण कराने वाली एक सूची तैयार की है। इस सूची को कहां पे लॉन्च किया गया है? इस सूची को लॉन्च किया गया है लद्दाख के अंदर। यूनेस्को ने 50 ऐसी चीजों की सूची जारी की है जिसमें कपड़े हैं, ऊन है, टाई है, डाई है। इसको लॉन्च किया गया है लद्दाख के अंदर। लद्दाख के गवर्नर कौन है? आर के माथुर। लिखना बेटा, लद्दाख के गवर्नर है इस वक्त आर के माथुर, राधा कृष्ण माथुर लद्दाख के गवर्नर है। ठीक है, आगे चलते हैं। अगर यहां पर बात आई है यूनेस्को की, तो यूनेस्को के बारे में भी थोड़ी बात कर लेते हैं। यूनेस्को की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ पैंतालीस में। यूनेस्को की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ पैंतालीस में। यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहां है? यूनेस्को का हेडक्वार्टर है पेरिस के अंदर। फ्रांस की राजधानी पेरिस के अंदर यूनेस्को का हेडक्वार्टर है, यह आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, लहांस्क और डोनेटस्क, दो शहरों के नाम है यहां पर। लहांस्क और डोनेटस्क दो समाचारों में चर्चित थे, किस देश से स्थित संबंधित है? देखो इस वक्त युद्ध चल रहा है यूक्रेन और रशिया के बीच, तो ये दो दोनों सिटीज है, ये है यूक्रेन की, जिस पर अभी थोड़े दिन पहले रशिया का कब्जा हो गया था। किस किस के ऊपर? लुहांस्क और डोनेटस्क। अब इनको यूक्रेन ने वापस आजाद करा लिया है। यूक्रेन की अगर हम बात करें, सबसे पहले यूक्रेन की बात कर लेते हैं। यूक्रेन की कैपिटल या राजधानी है कीव। यूक्रेन की कैपिटल या राजधानी है कीव, और इसकी जो करेंसी है वो है हर्निया, हर्विनिया इसकी करेंसी है। और इसके जो प्रेसिडेंट है, राष्ट्रपति, वो है जेलेंस्की, वोल्दोमिर जेलेंस्की।
वोल्दोमिर जेलेंस्की यूक्रेन के प्रेसिडेंट है। अब इधर आ जाओ, रशिया की बात कर लेते हैं। रशिया की कैपिटल क्या है? मॉस्को। क्या है रशिया की राजधानी? मॉस्को। रशिया की करेंसी का क्या नाम है? Russian rouble. मॉस्को और Russian rouble, Moscow Russian rouble. और रशिया के जो प्रेसिडेंट है, राष्ट्रपति है, उसका नाम क्या है? Putin, Vladimir Putin. तो ये दोनों शहर यूक्रेन के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which country is the host of COP 27, twenty seventh annual UN meeting climate? देखो ध्यान से देना, हर साल एक क्लाइमेटिक मीटिंग होती है जिसको सीओपी का मतलब होता है conference of the parties, conference of the parties. <clears throat> इसका होस्ट था इजिप्ट। ट्वेंटी सेवेंथ मीटिंग हुई है इजिप्ट के अंदर। इजिप्ट यानी मिस्र। मिस्र के अंदर ट्वेंटी सेवेंथ मीटिंग हुई है, ठीक है। मिस्र की राजधानी क्या है भाई, यह भी आपको पता होना चाहिए, कायरो। मिस्र की राजधानी आपको पता होनी चाहिए क्या है, कायरो। और यहां पर जो करेंसी चलती है वो चलती है इजिप्टियन पाउंड। <clears throat> इजिप्ट में जो करेंसी चलती है वो चलती है इजिप्टियन पाउंड। अब अगर ये ट्वेंटी सेवेंथ मीटिंग है तो ट्वेंटी एट्थ कहां पर होने वाली है? ये होने वाली है नेक्स्ट ईयर, ध्यान से लिखना इसको, ट्वेंटी एट्थ होगी यूएई, यूनाइटेड अरब अमीरात या संयुक्त अरब अमीरात। यूनाइटेड अरब अमीरात या संयुक्त अरब अमीरात में अगले साल अट्ठाईसवीं मीटिंग होने वाली है। ये सत्ताईसवीं थी, कहां पे हुई थी? इजिप्ट में। इजिप्ट की कैपिटल क्या है? कायरो। और इजिप्ट में जो करेंसी चलती है उसका क्या नाम है? उसका नाम है इजिप्टियन पाउंड। अब ये इंपॉर्टेंट है, आपको पहली मीटिंग भी पता होनी चाहिए। ये जो सीओपी है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी है, इसकी पहली मीटिंग हुई थी उन्नीस सौ पचानवे में। पहली मीटिंग हुई थी उन्नीस सौ पचानवे में, कहां पे? बर्लिन में। बर्लिन राजधानी है जर्मनी की। सीओपी की पहली मीटिंग हुई थी बर्लिन के अंदर उन्नीस सौ पचानवे में, ठीक है। ये सत्ताईसवीं मीटिंग है, अट्ठाईसवीं अगले साल यूएई में होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
As per the climate transparency report, which country was the most affected by the income losses from heat related labour capacity reduction? गर्मी के कारण इतना ज्यादा लेबर हीट हो रहा है, उससे वजह से एक कंट्री सबसे ज्यादा प्रभावित है। क्या लगता है आपको, क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर है इंडिया। सबसे ज्यादा प्रभावित है हम लोग। और कितना प्रभावित है आप जान के शौक हो जाओगे। हम प्रभावित है हमारी जीडीपी का 5.4%। हमारी जीडीपी का 5.4% मतलब अगर हम हमारे देश में हर साल 100 रुपए कमा रहे हैं, 100 रुपए की जीडीपी है, तो उसमें से 5.5% तो केवल केवल इस वजह से नहीं कमाते क्योंकि लोग काम करने नहीं जाते। क्लाइमेट इतना बदल रहा है, जलवायु परिवर्तन इतना ज्यादा हो रहा है कि लोगों को गर्मी लगती है, लोग काम करने के लिए जाते नहीं है। ठीक है, इसके बाद दूसरे नंबर पे अगर हम देखें तो यहां पे आता है इंडोनेशिया। इंडोनेशिया की 1.9 जीडीपी, 1.9% जीडीपी प्रभावित है। और तीसरा अगर हम देखें तो यह है सऊदी अरेबिया। सऊदी अरेबिया की 1% के आसपास जीडीपी प्रभावित है। इनकी तो फिर भी जीडीपी कम प्रभावित है, सबसे ज्यादा जीडीपी प्रभावित है इंडिया की। किस वजह से? ये जो लेबर हीट चल रही है, लेबर कैपेसिटी रिडक्शन, किस वजह से? गर्मी की वजह से। केवल और केवल गर्मी की वजह से इतना बड़ा जीडीपी का लॉस हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Indian embassy in which of the following countries have organized much sought after annual flagship <clears throat> cultural program Sarang? एक सारंग नाम का कल्चरल प्रोग्राम किया गया है भारत का जो दूतावास है उसके द्वारा। किस कंट्री के अंदर किया गया है? यह किया गया है साउथ कोरिया के अंदर। सारंग नाम का एक कल्चरल सांस्कृतिक प्रोग्राम किया गया है किसके अंदर? साउथ कोरिया के अंदर। साउथ कोरिया में जो हमारे एम्बेसडर है, राजदूत है, उनका नाम है अमित कुमार। साउथ कोरिया में हमारे एम्बेसडर है अमित कुमार। ध्यान से लिखना, अगर साउथ कोरिया का जिक्र आया है तो एम्बेसडर का नाम भी आपसे एग्जाम से पूछा जा चुका है। कौन है हमारे राजदूत? अमित कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अलेक्जेंडर, अलेक्जेंडर वान डेन बेलान को किस देश के राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है? ध्यान से समझना, इनको चुना गया है ऑस्ट्रेलिया का राष्ट्रपति। दूसरी बार, ऑस्ट्रेलिया एक कंट्री है यूरोप में, इसका राष्ट्रपति चुन लिया गया है इनको दोबारा। ऑस्ट्रेलिया की क्या राजधानी है? वियना। आपने कई बार सुना होगा, वियना ऑस्ट्रेलिया की राज, ऑस्ट्रिया की राजधानी है। ये ऑस्ट्रिया है, ऑस्ट्रेलिया अलग कंट्री है, ठीक है। इसकी राजधानी है वियना और यहां पर जो करेंसी चलती है वो क्या चलती है? यूरो। क्योंकि ये यूरोपियन कंट्री है तो यहां पर क्या चलती है? यूरो। अलेक्जेंडर वान डर बेलान को ऑस्ट्रेलिया का क्या चुन लिया गया है? प्रेसिडेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। China announce to launch 3 new corridor in agriculture, health and IT sector.
एग्रीकल्चर, हेल्थ और आईटी सेक्टर में तीन प्रोग्राम लॉन्च किए हैं। क्या लगता है आपको इसका आंसर क्या होना चाहिए? इसका आंसर सिंपल होना चाहिए पाकिस्तान, क्योंकि पाकिस्तान के साथ इस वक्त चाइना के काफी अच्छे संबंध चल रहे हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं पाकिस्तान की। पाकिस्तान की राजधानी क्या है? इस्लामाबाद। पाकिस्तान की राजधानी क्या है? इस्लामाबाद। करेंसी क्या चलती है? पाकिस्तानी रुपया। यहां पर करेंसी क्या चलती है? पाकिस्तानी रुपया। और पाकिस्तान के जो इस वक्त पीएम है वो है शहबाज शरीफ। <clears throat> पाकिस्तान के इस वक्त के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ। इससे पहले इमरान खान थे और इससे पहले क्या थे? नवाज शरीफ। ये नवाज शरीफ के भाई है, ठीक है, शहबाज शरीफ। इसके बाद हम चाइना की बात कर लेते हैं। चाइना की कैपिटल क्या है? यहां लिखता हूं मैं, चाइना की कैपिटल है बीजिंग। चाइना की कैपिटल है बीजिंग। और यहां पर जो करेंसी चलती है, मतलब जो मुद्रा चलती है, उसका नाम है रेनमिनबी। रेनमिनबी चलती है यहां पर। यहां पर करेंसी चलती है रेनमिनबी। और यहां के जो राष्ट्रपति है उसका नाम है शी जिनपिंग। कौन है चाइना के राष्ट्रपति? Xi Jinping. Xi Jinping. तो चाइना ने एक तीन सेक्टर में अभी अभी एक समझौता किया है, कृषि के अंदर, स्वास्थ्य के अंदर और आईटी सेक्टर के अंदर। किसके साथ? पाकिस्तान के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कंसिडर द फॉलोइंग, ध्यान से देखना। United Nations secretary general Antonio Guterres, ये आपको पता होना चाहिए। यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल कौन है? एंटोनियो गुटेरेस। कौन से नंबर के हैं ये? नाइन्थ नंबर के हैं। Ninth secretary general of United Nations Antonio Guterres हमारे यहां पर इंडिया में तीन दिन की विजिट के लिए आए हुए हैं। ये मुंबई में आके उतरे थे, ठीक है, सही बात है। और ये आए क्यों हैं? यहां पर मुंबई अटैक हुआ था 2008 में, उसको श्रद्धांजलि देने के लिए आए हैं, ठीक है। This is his first visit to India since he assumed second term in the office. जब से उन्होंने दूसरी बार अपना ऑफिस संभाला है तब से पहली विजिट है उनकी, सही बात है। जब से उन्होंने ऑफिस संभाला है उनकी पहली विजिट है। तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा सी। दोनों कथन सही है। वो भारत में तीन दिन की विजिट के लिए आए हुए हैं, मुंबई में आके उतरे हैं वो। इसके अलावा उनकी ये पहली विजिट है जब से उन्होंने दूसरा कार्यभार संभाला है। एंटोनियो गुटेरेस की अगर हम बात करें तो नाइन्थ सेक्रेटरी जनरल है। इससे पहले एट्थ कौन थे ये भी आपको पता होना चाहिए। एट्थ थे एंटोनियो गुटेरेस, नाइन है, एट्थ थे बान की मून।
Ban Ki Moon eighth secretary general थे यूनाइटेड नेशंस के। एंटोनियो गुटरेस किस कंट्री के हैं? एंटोनियो गुटरेस है पुर्तगाल के, ये पुर्तगाल के हैं। एंटोनियो गुटरेस पुर्तगाल के हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब हम पढ़ेंगे इकोनॉमी और बैंकिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस, ठीक है। हमने अभी राष्ट्रीय स्तर के क्वेश्चन देखे, उसके बाद अंतरराष्ट्रीय स्तर के क्वेश्चन देखे, अब हम देखेंगे बैंकिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस। हमने यहाँ पे इसको सेक्टर वाइज बांट रखा ताकि आपको पढ़ने में दिक्कत ना हो कि इसकी कैटेगरी क्या है। आप आराम से एक कैटेगरी को उठाओ, आराम से 20 क्वेश्चन को लिखो, पढ़ो, आराम से समझो, ठीक है। <clears throat> क्वेश्चन नंबर 35 की तरफ चलते हैं। Which institute launched the sustainability perception index for MSME? किस संस्थान ने एमएमएसई के लिए सस्टेनेबिलिटी परसेप्शन इंडेक्स को लॉन्च किया है? यह आपको पता होना चाहिए। किसने लॉन्च किया है? सिडबी ने। सिडबी एक Bank का नाम है। क्या नाम है सिडबी की? Small industrial development bank of India. Small industrial development bank of India. SIDBI का जो हेडक्वार्टर है वो है लखनऊ के अंदर, और सिडबी की स्थापना हुई थी 2 अप्रैल 1990 में। सिडबी की स्थापना 2 अप्रैल 1990 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है लखनऊ में। 2 अप्रैल 1990 में सिडबी की स्थापना हुई थी, हेडक्वार्टर है लखनऊ में, और शिव सुब्रमण्यम रमन इसके चेयरमैन है। सिडबी Bank के चेयरमैन है शिव सुब्रमण्यम रमन। शिव सुब्रमण्यम रमन क्या है? इसके चेयरमैन है, ये आपको पता होना चाहिए। चेयरमैन एंड एमडी दोनों है। तो सिडबी ने लॉन्च किया है sustainability perception index. Next question की तरफ चलते हैं। श्री शक्तिकांत दास, शक्तिकांत दास कौन है? हमारे 25वें गवर्नर है, twenty fifth governor of RBI. RBI के 25वें गवर्नर है Shaktikanta Das. Launched a super tech initiative launch Daksh. Daksh launch किया इन्होंने। किस लिए लॉन्च किया है इसको पता होना चाहिए। Check issue of bank notes and coin, गलत। सुपरवाइजरी पर्पज के लिए। दक्ष का मतलब क्या होता है? किसी चीज में दक्षता प्राप्त करना। तो इसको किस लिए लॉन्च किया गया है? सुपरवाइजरी पर्पज के लिए, पर्यवेक्षक के लिए, ऊपर से सुपरविजन करने के लिए, ठीक है। शक्तिकांत दास 25वें गवर्नर है आरबीआई के, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। What is the rank of India in the commitment to reduce in inequality?
Commitment of reducing inequality मतलब सामाजिक और आर्थिक समानता को कम करना किसी भी देश में या अपने देश में, उसमें भारत की रैंक क्या है? असमानता सूचकांक बोला जाता है इसको। 2000 भारत में इसकी रैंक क्या है? भारत की 123। 2022 में भारत की रैंक है 123। कितने कंट्रीज में से? 161 कंट्रीज में से 123 रैंक पे आते हैं। अगर हम इससे पिछले वाली रैंक की बात करें तो इससे पिछले वाली रैंक आई थी 2020 में। 2020 में भारत की रैंक थी 129। हमने अपने आप को 6 पॉइंट सुधार लिया है। अगर आप देखोगे तो ये 6 पॉइंट कम है। 2020 में 129 नंबर पे थे, अब हम आए हैं 123 नंबर पर। किसमें? असमानता सूचकांक के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which e-commerce platform has partnered with Spice Board of India for training program of spice farmers? जो भी फार्मर्स मसाले की खेती करते हैं, ठीक है, अपने हल्दी हो गया, ठीक है, हल्दी हो गया, मिर्ची हो गया, अदरक हो गया, इनकी खेती करते हैं, उनके साथ एक कंपनी ने क्या किया है? पार्टनरशिप की है। उस कंपनी का नाम है फ्लिपकार्ट। फ्लिपकार्ट ने पार्टनरशिप की है। अगर हम फ्लिपकार्ट का यहाँ पे जिक्र आया है तो फ्लिपकार्ट की देखो स्थापना हुई थी 2007 में। फ्लिपकार्ट की स्थापना हुई थी 2007 में। इसका हेडक्वार्टर है बेंगलोर में। फ्लिपकार्ट की स्थापना 2007 में की गई थी, हेडक्वार्टर है बेंगलोर में। और किसने की थी? सचिन बंसल और मिनी बंसल ने। पति पत्नी है ये, सचिन बंसल और मिनी बंसल। सचिन बंसल और मिनी बंसल ने 2007 में इसकी स्थापना की थी, ठीक है। लेकिन अब फ्लिपकार्ट को खरीद लिया है किसने? वालमार्ट ने। वालमार्ट नाम की कंपनी जो अमेरिकन कंपनी है, उसने 2018 में फ्लिपकार्ट को खरीद लिया है। अब ये किसके अंडर आती है? वालमार्ट के अंतर्गत आती है। लगभग 72% स्टेक इस कंपनी का, लगभग 72% हिस्सा वालमार्ट के पास है, ठीक है। इस वक्त जो हमारा जो फ्लिपकार्ट है उसके चेयरमैन कौन है? कल्याण कृष्णमूर्ति। ये भी आपको पता होना चाहिए, कल्याण कृष्णमूर्ति। कल्याण कृष्णमूर्ति फ्लिपकार्ट के क्या है? चेयरमैन, सीईओ और एमडी है। नेक्स्ट करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है the main objective of minimum support price. देखो मिनिमम सपोर्ट प्राइस का मतलब होता है वो कम से कम कीमत, वो कम से कम कीमत जिस पर हमने जो किसान या फार्मर होते हैं उनसे हमारी गवर्नमेंट खरीदती है, सरसों हो, गेहूं हो, चावल हो, जिस कीमत पर गवर्नमेंट हमसे फार्मर से ये हमारे जो उत्पाद है खरीदती है उसको कहते हैं मिनिमम सपोर्ट प्राइस। तो इसका क्या मतलब हो जाएगा? मिनिमम सपोर्ट प्राइस उपभोक्ताओं के हितों की रक्षा करना, उपभोक्ताओं के हितों की रक्षा करना कि ज्यादा कम प्राइस तो गवर्नमेंट नहीं दे रही है। मतलब जैसे कि अभी गेहूं, गेहूं का जो भाव चल रहा है वो 2125 क्विंटल पर क्विंटल चल रहा है, 2125, तो कहीं ये ज्यादा कम तो नहीं है। इसके ऊपर इसको जांच की जाती है मिनिमम सपोर्ट प्राइस के द्वारा। मतलब हमारे जो फार्मर है, उपभोक्ता है, उनके मिनिमम कंज्यूमर प्रोटेक्ट करती है उनके इंटरेस्ट को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which institute got an approval from SEBI, Security and Exchange Board of India, for introducing social stock exchange as a separate segment? ठीक है, सोशल स्टॉक एक्सचेंज पहले क्या है, सेबी के अंतर्गत ही आता था। अब जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है वो ये मांग कर रहा है सेबी से कि इसको अलग कर दिया जाए, एक सेपरेट सेगमेंट बना दिया जाए। ठीक है, बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना की हुई थी, ये आपको पता होना चाहिए। इसकी स्थापना हुई थी 1875 में। पहले इसको दलाल गली कहा जाता था, दलाल स्ट्रीट। पहले मुंबई स्टॉक एक्सचेंज को दलाल गली कहा जाता था। इसकी स्थापना हुई थी 1875 में, दलाल गली के नाम से जाना जाता था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which of the following bank has recently launched it work for home facility for the employees? किस Bank ने वर्क फ्रॉम होम, घर पर बैठ के आप काम करो, ठीक है, किसने लॉन्च किया ये? स्टेट Bank ऑफ इंडिया ने। स्टेट Bank ऑफ इंडिया ने ये फैसिलिटी लॉन्च की है। क्या लॉन्च किया है कि आप घर पे बैठ के काम कर सकते हैं। एसबीआई की स्थापना हुई थी 1 जुलाई 1955 को। एसबीआई की स्थापना हुई थी 1 जुलाई 1955 को, यह आपको पता होना चाहिए। एसबीआई की स्थापना कब हुई थी? 1 जुलाई 1955 को। एसबीआई का जो हेडक्वार्टर है, ठीक है, एसबीआई का जो हेडक्वार्टर है वो है मुंबई में। कहां है हेडक्वार्टर? मुंबई में। मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। और जो इसके चेयरमैन है वो है दिनेश कुमार खारा। दिनेश कुमार खारा, दिनेश कुमार खारा। सेबी ने, सॉरी, एसबीआई ने स्टेट Bank ऑफ इंडिया ने फैसिलिटी लॉन्च की है। ठीक है, 1 जुलाई 1955 में स्टेट Bank ऑफ इंडिया की स्थापना होती है, इसका गठन होता है। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई के अंदर और इसके प्रेजेंट चेयरमैन है दिनेश कुमार खारा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Prashant Kumar has been appointed as the MD and CEO of which private sector bank? Prashant Kumar को अभी-अभी एमडी और सीईओ बनाया है। किस Bank का बनाया गया है? यस Bank का एमडी और सीईओ बनाया गया है प्रशांत कुमार को। यस Bank की अगर हम स्थापना की बात करें तो यस Bank को बनाया गया था 2004 में।
यस Bank की स्थापना की गई थी 2004 के अंदर और यस Bank का जो हेडक्वार्टर है वो है मुंबई में। ये भी आपको पता होना चाहिए क्योंकि ये Bank न्यूज में आ चुका है। यस Bank की स्थापना 2004 में, हेडक्वार्टर मुंबई में और इसके एमडी और सीईओ कौन है? प्रशांत कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which financial service company partnered with NASSCOM, ठीक है, foundation for women empowerment through technology project. यहां पर American Express, American Express NASSCOM के साथ मिलकर 700 से ज्यादा महिलाओं को प्रशिक्षित करेगा। नास्कॉम के साथ मिलकर 700 से ज्यादा महिलाओं को प्रशिक्षित करेगा। National, national software for service companies, national association of software and service companies इसकी फुल फॉर्म है, ठीक है। अमेरिकन एक्सप्रेस के साथ पार्टनरशिप करके यहां पर 700 महिलाओं को प्रशिक्षित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। <clears throat> निम्नलिखित को अरेंज कीजिए, किस चीज के लिए? हंगर इंडेक्स 2022 के लिए। ध्यान से देखना, हंगर इंडेक्स 2022, ठीक है। सबसे पहले हम श्रीलंका की बात करते हैं। हंगर इंडेक्स के अंदर श्रीलंका को कौन सा नंबर मिला है? इसकी रैंक है सिक्सटी फोर्थ। श्रीलंका की रैंक है सिक्सटी फोर्थ। श्रीलंका के बाद आता है नेपाल, नेपाल की रैंक है 81, नेपाल की रैंक है 81। नेपाल के बाद आता है बांग्लादेश, बांग्लादेश की रैंक है 84। नेपाल के बाद आता है बांग्लादेश, बांग्लादेश की रैंक है 84। बांग्लादेश के बाद आता है पाकिस्तान, पाकिस्तान की रैंक है नाइन्टी नाइन्थ, मतलब निन्यानवे ही रैंक पाकिस्तान है। पाकिस्तान के बाद नंबर आता है इंडिया का या भारत का, भारत की रैंक है 107 और सबसे बाद में आता है अफगानिस्तान, अफगानिस्तान की रैंक है 109। ध्यान से देखना, ये सारे हमारे पड़ोसी देश है। श्रीलंका की सबसे अच्छी रैंक है, यहां पर भुखमरी कम है, सिक्सटी फोर्थ रैंक है। उसके बाद नेपाल की हालत खराब है, 81 रैंक है। उसके बाद बांग्लादेश 84 रैंक है। उसके बाद पाकिस्तान नाइन्टी नाइन्थ रैंक है। उसके बाद भारत 107वीं रैंक है भारत की, ध्यान से देखना, भारत की रैंक 107 है। पाकिस्तान से भी बुरी हालत है हमारे यहां पर हंगर इंडेक्स में, हमारे यहां पर पाकिस्तान से भी ज्यादा भुखमरी है, ठीक है। और हम केवल 2 कदम ऊपर हैं अफगानिस्तान से, अफगानिस्तान से केवल 2 कदम ऊपर है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ये रैंक आपको याद रखनी है इंडिया की 107।
इंडिया की रैंक 107 आपको याद रखनी है। देखो यहां पर सबसे पहले श्रीलंका सही है, दूसरे नंबर पे नेपाल सही है, तीसरे नंबर पे बांग्लादेश सही है, चौथे नंबर पे पाकिस्तान सही है, पांचवें नंबर पे आएगा इंडिया, ठीक है, पांचवें नंबर पे आएगा इंडिया, ठीक है, मतलब इंडिया यहां से यहां जाएगा और ये यहां चल जाएगा, मतलब ऑप्शन ए सही हो जाएगा। रैंक ऑर्डर देखो आप, ये वाला है, ठीक है, तो इंडिया पहले आएगा, अफगानिस्तान बाद में चला जाएगा, इंडिया पहले आ जाएगा, अफगानिस्तान बाद में चला जाएगा, ठीक है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स में इंडिया की रैंक क्या है? इंडिया की रैंक है 107। सबसे टॉप कंट्री कौन है? टॉप किया है बेलारूस ने। बेलारूस, बेलारूस ने ग्लोबल हंगर इंडेक्स में सबसे टॉप किया है। बेलारूस एक यूरोप, यूरोपियन कंट्री है, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ध्यान से देखना। According to a survey in Jharkhand the percentage age of girls getting married before turning 18, मतलब भारत में झारखंड ऐसा राज्य है जहां पर लड़की 18 साल की होने से पहले ही शादी कर लेती है, ठीक है, लड़की 18 साल से ऊपर शादी करने की इजाजत है, लेकिन झारखंड के अंदर ये रेशो सबसे ज्यादा पाया गया। झारखंड के अंदर लड़कियां 18 साल होने से पहले ही शादी कर लेती है। कितने परसेंट? 5.8%, 5.8%। तो ये जो सर्वे करवाया है, ये सर्वे किसने करवाया है? ये सर्वे करवाया है हमारी होम मिनिस्ट्री ने। होम मिनिस्ट्री ने सर्वे करवाया है। और सबसे ज्यादा हालत खराब किसकी है? सबसे ज्यादा हालत खराब है झारखंड की। झारखंड को अगर हम देखें तो झारखंड में 5.8% लड़कियां 18 साल से पहले शादी कर लेती है। मगर अगर झारखंड के अंदर हर साल 100 लड़कियां शादी करती है तो उसमें से लगभग 6 लड़कियां 18 साल से पहले ही शादी कर लेती है, नाबालिग शादी कर लेती है। सबसे अच्छा रेशियो है केरला का, लगभग 0% है। वहां पर सारी लड़कियां पढ़ी लिखी है और वो शादी करती है 18 साल के बाद, ठीक है। और अगर हम भारत का एवरेज रेशियो देखें तो भारत का एवरेज रेशियो है, भारत का अगर पूरा एवरेज रेशियो है 18 साल से कम उम्र की शादी करने का 1.9%। भारत का एवरेज रेशियो है 1.9%। सबसे ज्यादा हालत खराब है, यहां तक भी हरियाणा की भी स्थिति ठीक है, वहां पर भी थोड़ा कम है इससे। सबसे ज्यादा झारखंड में होता है, 18 साल से पहले लड़कियों की शादी कर ली जाती है, ठीक है, 5.8% रेशियो। और ये सर्वे कराया है होम मिनिस्ट्री ने, ध्यान रखना इस चीज का।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। LIC has launched LIC Jan Dhan Varsha scheme. LIC ने जन धन वर्षा स्कीम को लॉन्च किया है, सही बात है, एलआईसी ने जन धन वर्षा स्कीम को लॉन्च किया है, ठीक है। LIC Jan Dhan Varsha scheme is non linked non participating individual saving life insurance plan which offer a combination of protection and saving. मतलब एलआईसी धनवर्षा योजना एक non linked non participating individual saving life insurance plan है जो सुरक्षा और बचत दोनों प्रदान करता है, ठीक है, जो सुरक्षा और बचत दोनों प्रदान करता है। तो यहां पर दोनों ही बात सही है, जो भी दोनों बात ऊपर लिखी गई है दोनों ही सही है। अब बात कर लेते हैं एलआईसी की। एलआईसी की स्थापना हुई थी 1 सितंबर 1956 को। 1 सितंबर 1956 को एलआईसी की स्थापना होती है। लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन इसकी फुल फॉर्म है। 1 सितंबर 1956 में इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई के अंदर। और इसके चेयरमैन का क्या नाम है? इनके चेयरमैन का नाम है एम आर कुमार। एलआईसी के चेयरमैन है एम आर कुमार। एलआईसी के अंदर एक चेयरमैन के अलावा 4 एमडी और होते हैं, ठीक है, 4 एमडी और एक चेयरमैन एलआईसी के अंदर होता है। अगर ये जो एलआईसी जनधन वर्षा स्कीम है काफी इंपॉर्टेंट है, इसकी डेट भी आपको पता होनी चाहिए। इसको लॉन्च किया गया था 17 अक्टूबर 2022 को। 17 अक्टूबर 2022 को इस स्कीम को लॉन्च किया गया था। लिख लेना इसको, काफी इंपॉर्टेंट स्कीम है, 17 अक्टूबर 2022। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। The World Bank slashed its growth estimate for India by 1%। World Bank ने जो हमारी ग्रोथ रेट बताई थी 2023 की फाइनेंशियल ईयर, देखो जब भी फाइनेंशियल ईयर 23 लिखा हुआ है ना, इसका मतलब है 2022 2023। हमारा जो फाइनेंशियल ईयर है, वित्तीय वर्ष है, वो कहां से कहां तक जाता है? वो जाता है 1 अप्रैल से लेकर 31 मार्च तक। हमारा जो वित्तीय वर्ष है, फाइनेंशियल ईयर है, वो जाता है 1 अप्रैल से लेकर 31 मार्च तक। तो जब भी यहां पर फाइनेंशियल ईयर 23 लिखा हुआ मिले, इसका मतलब है 2022-2023। अगर यहां पर फाइनेंशियल ईयर, थोड़ी देर के लिए एग्जांपल मैं आपको दिखा देता हूं, यहां पर अगर फाइनेंशियल ईयर 22 लिखा हुआ है, इसका मतलब है 2021 और 2022 दोनों ईयर चलेंगी, ठीक है। तो ये होता है फाइनेंशियल ईयर का मतलब।
<clears throat> तो पहले रेट 7.5 प्रोजेक्ट की थी वर्ल्ड Bank ने इंडिया की जीडीपी की, लेकिन अब उसने एक घटा दी है, अब उसने कितनी कर दी है? साढ़े छह परसेंट। अब वर्ल्ड Bank ने रैंक घटा दी है और एक परसेंट घटाकर साढ़े छह परसेंट ग्रोथ रेट हमें बता दी गई है। ठीक है, बात करते हैं वर्ल्ड Bank की, ध्यान से समझना। वर्ल्ड Bank, वर्ल्ड Bank की स्थापना हुई थी 1944 में। वर्ल्ड Bank की स्थापना हुई थी 1944 में। हेडक्वार्टर है वाशिंगटन डीसी में। कहां पर है? वाशिंगटन डीसी। और वाशिंगटन डीसी कैपिटल है यूएसए की। वाशिंगटन डीसी कैपिटल है यूएसए की। कितने सदस्य देश है इसके? इसके इस वक्त एक सौ नवासी सदस्य देश है। टोटल 189 मेंबर कंट्रीज है वर्ल्ड Bank के। और इसके प्रेसिडेंट का नाम है, राष्ट्रपति का नाम है डेविड मालपास। राष्ट्रपति का नाम लिखना David Malpass, David Malpass. World Bank की स्थापना 1944 में, हेडक्वार्टर है वाशिंगटन डीसी के अंदर। एक सौ नवासी सदस्य देश इसके मेंबर है और राष्ट्रपति है डेविड मालपास। ठीक है, वर्ल्ड Bank ने प्रोजेक्ट कितना किया है? साढ़े छह परसेंट, एक परसेंट घटा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी तरफ है, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। क्या विचार करना है? पहली चीज, क्वेश्चन बड़ा है, ठीक है, देखते हैं। देखो, Odisha government has launched a common credit portal Safal for the welfare of farmers के लिए, फार्मर्स के कल्याण के लिए उड़ीसा ने सफल नाम का पोर्टल लॉन्च किया है। बिल्कुल सही बात है। Safal means simplified application for agricultural loans, simplified application for agricultural loans, ये इसकी फुल फॉर्म है, बिल्कुल सही है। Safal will enable farmers and agricultural entrepreneurs to access over 300 term loan product for more than 400 bank partners. लगभग 40 से ज्यादा Bank पार्टनर से आप 300 से ज्यादा प्रोडक्ट्स पर लोन ले सकते हैं आसानी से, ये बात भी सही है। ठीक है, चौथी बात लिखी है इन्होंने, it has also been integrated with Krushak Odisha. देखो उड़ीसा के अंदर एक इंपॉर्टेंट स्कीम चलती है जिसका नाम है कृषक उड़ीसा। ये स्कीम चलाई गई थी। देखो फार्मर्स लोन ले लेते हैं लेकिन कई बार वो लोन चुका नहीं पाते हैं, ठीक है, फसल खराब हो जाती है या इतनी इनकम नहीं होती है। तो कृषक स्कीम के अंतर्गत, कृषक उड़ीसा के अंतर्गत जांच की जाती है कि वाकई वो फार्मर लोन नहीं दे सकता, तो उसका कुछ परसेंट लोन माफ कर दिया जाता है, या कई बार हालत खराब होती है तो पूरा का पूरा लोन भी माफ कर दिया जाता है। तो इसको कृषक उड़ीसा से जोड़ा गया है। मतलब चारों बातें सही है। Option A is the correct answer of question number 48।
Next question, science and technology से रिलेटेड क्वेश्चन पढ़ेंगे हम, मतलब विज्ञान और तकनीकी। अब तक हम राष्ट्रीय स्तर के क्वेश्चन पढ़ चुके हैं, अंतरराष्ट्रीय स्तर के क्वेश्चन पढ़ चुके हैं, ठीक है। इसके बाद हमने क्वेश्चन पढ़े बैंकिंग से रिलेटेड, अब हम क्वेश्चन पढ़ेंगे साइंस और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड। देखिए साइंस और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चंस को। पहला क्वेश्चन है, Durgavati tiger reserve which was notified recently is located in which state और यूटी। दुर्गावती टाइगर रिजर्व पड़ता है भाई मध्य प्रदेश के अंदर। दुर्गावती टाइगर रिजर्व पड़ता है मध्य प्रदेश के अंदर, पन्ना नेशनल पार्क के अंदर ये पड़ता है। अभी इसको बनाया नहीं गया है, मैं रिपीट कर रहा हूं, अभी इसको नोटिफाई किया गया है, अभी इसको शामिल किया गया है, इसको डिक्लेयर नहीं किया गया है। इस वक्त हमारे देश के अंदर चौवन टाइगर रिजर्व है। इस वक्त जब तक हम ये वीडियो देख रहे हैं तब तक हमारे पास चौवन टाइगर रिजर्व है। जो latest forty fourth, fifty fourth tiger reserve है वो है रानीपुर टाइगर रिजर्व। जो लेटेस्ट चौवन नंबर का बना है वो है रानीपुर टाइगर रिजर्व। टोटल चौवन है, लेटेस्ट है फिफ्टी फोर्थ नंबर का, वो है रानीपुर टाइगर रिजर्व, ठीक है। देखो सबसे ज्यादा टाइगर रिजर्व पड़ते हैं मध्य प्रदेश में, सबसे ज्यादा नेशनल पार्क भी वही है और सबसे ज्यादा टाइगर रिजर्व पड़ते हैं, ठीक है, मध्य प्रदेश में। कितने टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश में इस वक्त? छह हैं। जैसे ही यह बनेगा सात वहां पर हो जाएंगे, ठीक है। सबसे ज्यादा टाइगर भी मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं, दो सौ छब्बीस। भारत में तीन हजार से भी ज्यादा टाइगर्स हैं, लेकिन पांच सौ छब्बीस टाइगर अकेले मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। टोटल छह टाइगर रिजर्व है। जो फिफ्टी फोर्थ टाइगर रिजर्व बना है वो है रानीपुर टाइगर रिजर्व। और ये रानीपुर टाइगर रिजर्व कहां पर है? रानीपुर टाइगर रिजर्व है मध्य प्रदेश के अंदर, सॉरी यूपी के अंदर। रानीपुर टाइगर रिजर्व चौवनवा टाइगर रिजर्व बना है, ये उत्तर प्रदेश के अंदर है। टोटल चौवन है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। मध्य प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर है उनका नाम है शिवराज सिंह चौहान। मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं शिवराज सिंह चौहान और मध्य प्रदेश के गवर्नर का नाम है मंगू भाई पटेल। मैं लिख देता हूं, सीएम कौन है? शिवराज सिंह चौहान। और गवर्नर कौन है? मंगू भाई पटेल। गवर्नर है मंगू भाई पटेल, ये आपको ध्यान होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
A new one health joint plan of action, a new one health joint plan of action was launched by, एक नई स्वास्थ्य संयुक्त कार्य योजना किसके द्वारा लॉन्च की गई है? एक नई स्वास्थ्य कार्य योजना किसके द्वारा लॉन्च की गई है? ये लॉन्च की गई है चारों के द्वारा। किस किस के द्वारा? Food and agriculture organisation of United Nations, संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन एफएओ, एफएओ की स्थापना हुई थी 1945 में। 1945 में एफएओ की स्थापना होती है। एफएओ का हेडक्वार्टर कहां पर है? इसका हेडक्वार्टर है रोम, इटली में। ठीक है, सही है, यह भी शामिल था। दूसरा, यूनाइटेड नेशंस एनवायरमेंट प्रोग्राम, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, यह भी शामिल था इसमें। चारों ने ज्वाइंट में इसको लॉन्च किया है। ठीक है, किस लिए लॉन्च किया है? हेल्थ को लेकर। ठीक है, इंसानों की हेल्थ को लेकर इसको लॉन्च किया गया है। UNEP, United Nations Environment Programme की स्थापना हुई थी 1972 में। ठीक है, इसकी स्थापना हुई थी 1972 में। इसकी स्थापना हुई थी 1972 में और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है नायरोबी में। यूएनईपी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का हेडक्वार्टर है नायरोबी में और नायरोबी है, नाइरोबी कैपिटल है केन्या की, केन्या की राजधानी है नायरोबी। इसके बाद है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, विश्व स्वास्थ्य संगठन, यह भी शामिल है। विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना 1948 में हुई थी। विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना 1948 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर कहां है? जिनेवा में। इसका हेडक्वार्टर है जिनेवा में। जिनेवा कहां पड़ता है? स्विट्जरलैंड में। जिनेवा पड़ता है स्विट्जरलैंड में। और एक बच गया world organisation for animal health, पशु स्वास्थ्य के लिए विश्व संगठन, पशु स्वास्थ्य के लिए विश्व संगठन, इसकी स्थापना हुई थी 1924 में। 1924 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका हेडक्वार्टर है पेरिस में। फ्रांस की राजधानी पेरिस, फ्रांस की राजधानी पेरिस में इसका हेडक्वार्टर है। ठीक है, तो यह है a new health joint plan of action, इसमें चारों ऑर्गेनाइजेशन ने मिलकर इसको लॉन्च किया है। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन 1945, हेडक्वार्टर है रोम, इटली के अंदर। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम हेडक्वार्टर कहाँ है इसका? नैरोबी में। कब स्थापना हुई? 1972 में, पता होना चाहिए आपको। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, विश्व स्वास्थ्य संगठन, ठीक है, इसकी स्थापना हुई थी 1948 में। ठीक है, कहां पर है इसका हेडक्वार्टर? जिनेवा में। उसके बाद पशु स्वास्थ्य के लिए विश्व संगठन, इसका हेडक्वार्टर है पेरिस, फ्रांस में। 1924 में इसकी स्थापना हुई थी। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर, ठीक है, देखो, किस प्रौद्योगिकी कंपनी ने यूरोप में अपनी सभी उपकरणों को कम कार्बन बिजली के साथ बिजली देने की, बिजली तो मिलेगी लेकिन कार्बन का प्रोडक्शन उससे कम होगा, किसने की है ये बात? ये बात की गई है किसके द्वारा? एप्पल के द्वारा। ठीक है, एप्पल कंपनी ने यह कहा कि मैं यूरोप में बिजली दूंगा, लेकिन कैसी बिजली दूंगा? कम कार्बन के साथ बिजली दूंगा, मतलब उससे पॉल्यूशन कम होगा। एप्पल की शुरुआत हुई थी 1 अप्रैल 1976 में। देखना, अप्रैल की शुरुआत हुई थी 1 अप्रैल 1976। 1 अप्रैल 1976 में अप्रैल की स्थापना होती है। किसने की थी अप्रैल की स्थापना? स्टीव जॉब्स ने। स्टीव जॉब्स ने एप्पल की स्थापना की 1 अप्रैल 1976 में। हेडक्वार्टर कहां है एप्पल का? हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया में। एप्पल का हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया के अंदर। और इस वक्त जो एप्पल के सीईओ है वो है टिम कुक। प्रेजेंट में जो एप्पल के सीईओ है वो है टिम कुक। टिम कुक इस वक्त एप्पल के सीईओ है। पहले स्टीव जॉब्स हुआ करते थे, लेकिन इस वक्त कौन है? टिम कुक। तो एप्पल ने यूरोप में सभी उपकरणों को कम कार्बन बिजली के साथ बिजली देने का वायदा किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which institution released a list of priority priority fungal pathogens? किस संस्थान ने प्राथमिक कवक रोगजनकों की सूची जारी की है? प्राथमिक कवक रोगजनकों की सूची किसके द्वारा जारी की गई है? यह जारी की गई है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जारी की गई है प्राथमिक कवक रोगजनकों की सूची। ठीक है, यहां पर देखो कुछ इंस्टीट्यूट लिखे हुए हैं। एन यूएनईपी के बारे में अभी हम पढ़ चुके हैं। ठीक है, नासा की बात कर लेते हैं, यहां पर नासा का जिक्र आया है। नेशनल एरोनॉटिक्स स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन इसकी फुल फॉर्म होती है। नासा दुनिया की सबसे पावरफुल अंतरिक्ष संस्थान है NASA, national aeronautics space administration. NASA की स्थापना 1958 में हुई थी, ध्यान रखना इस बात को। नासा की स्थापना 1958 में हुई थी। नासा का जो हेडक्वार्टर है वो है वाशिंगटन डीसी में। वाशिंगटन डीसी जो कि यूएसए की कैपिटल है, यूएसए की राजधानी वाशिंगटन डीसी है, वहां पर इसका हेडक्वार्टर है। और इसके डायरेक्टर जनरल कौन है? इसके डायरेक्टर जनरल है बच्चों बिल नेल्सन। बिल नेल्सन।
बिल नेल्सन नासा के डायरेक्टर जनरल है। तो प्राथमिक कवक रोग जनकों की सूची जारी की है डब्ल्यू एच ओ ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 53 पे आ जाओ। Which state UT inaugurated CESL solar powered charging plaza for electrical vehicle? किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए सीईएसएल सौर ऊर्जा संचालित चार्जिंग प्लाजा का उद्घाटन किया गया है? यह उद्घाटन किया गया है लद्दाख के अंदर। कहां पर किया गया है? सोलर प्लाजा का उद्घाटन किया गया है चार्ज करने के लिए लद्दाख के अंदर सीईएसएल सौर ऊर्जा संचालित चार्जिंग प्लाजा, ठीक है। लद्दाख के अंदर, लद्दाख के गवर्नर कौन है? आर के माथुर, हम पहले पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट चलते हैं, राजस्थान के चीफ मिनिस्टर कौन है? अशोक गहलोत। हरियाणा के चीफ कौन है? मोहनलाल खट्टर। और कर्नाटका के, कर्नाटका के हैं बसवराजन बोम्मई, ठीक है। Which organisation developed the indigenous trainer aircraft H T T forty, H T T forty which was recently revealed? किस संगठन ने स्वदेशी ट्रेनर विमान एच टी टी फोर्टी विकसित किया जिसका हाल ही में अनावरण किया गया है? एच टी टी फोर्टी का मतलब होता है हिंदुस्तान टर्बो ट्रेनर फोर्टी। इसकी फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है, हिंदुस्तान टर्बो ट्रेनर फोर्टी, एच टी टी फोर्टी इसकी फुल फॉर्म है। तो एच टी टी फोर्टी को किसने अनावरण किया है? अभी अभी एच टी टी फोर्टी का अनावरण किया है बच्चों हाल ने, हाल हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने इसका उद्घाटन किया है, ठीक है, अनावरण किया है हाल का, ठीक है। इंडियन एयर फोर्स ने हाल से हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड से 70 एच टी टी फोर्टी एयरक्राफ्ट मांगे हैं, जिन एयरक्राफ्ट से जो हमारे सैनिक होते हैं उनको शुरुआत में ट्रेनिंग करवाई जाती है, ठीक है। 70 मांगे हैं इंडियन एयरफोर्स ने, किससे मांगे हैं? हाल से। हाल इनको तैयार कर रहा है, ठीक है। अब यहां पर कुछ चीजों का जिक्र आ रहा है। सबसे पहले हम बात करते हैं डीआरडीओ की, ठीक है, डीआरडीओ की बात करते हैं सबसे पहले। Defence research and development organisation, defence research development organisation की स्थापना हुई थी 1958 में। 1958 में इसकी स्थापना होती है बच्चों। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। डीआरडीओ की स्थापना 1958, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली के अंदर। और चेयरमैन कौन है इसके? जो हमारे डीआरडीओ है उसके चेयरमैन है समीर कामत। चेयरमैन कौन है? समीर कामत।
समीर कामत डीआरडीओ के चेयरमैन है। इसके बाद हम बात करेंगे हाल की हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, HAL की बात करते हैं। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की स्थापना हुई थी 1940 में। 1940 में इसकी स्थापना होती है। हेडक्वार्टर कहाँ है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का? इसका हेडक्वार्टर है बेंगलोर में। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की स्थापना 1940 में, हेडक्वार्टर है बेंगलोर में और इसके चेयरमैन है आर माधवन। आर माधवन इसके चेयरमैन है हाल के। इसके बाद हम बात करते हैं बीईएल की। BEL Bharat electronics limited, Bharat electronics limited की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौवन में। इसका भी हेडक्वार्टर है बच्चों बेंगलोर में। कहां पर है? बेंगलोर में। हिंदुस्तान सॉरी भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड की स्थापना उन्नीस सौ चौवन में, इसका भी हेडक्वार्टर बेंगलोर के अंदर है और जो इसके चेयरमैन है वो है दिनेश कुमार बत्रा। इसके चेयरमैन है दिनेश कुमार बत्रा। दिनेश कुमार बत्रा इसके चेयरमैन है। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के चेयरमैन है दिनेश कुमार बत्रा। इसके बाद हम बात कर लेते हैं इसरो की। देखो ये हमारी इंपोर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है हमारे देश की, इनकी स्थापना, इनका हेडक्वार्टर और प्रेजेंट में उनका चेयरमैन कौन है, क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है। इसका मतलब ये नहीं है कि यहां पर हाल का नाम आया है तो वह केवल यही आएगा एग्जाम में क्वेश्चन कि एस टी टी फोर्टी का अनावरण किसने किया है, हाल ने। वो इसमें से कुछ भी पूछ सकता है, हाल की स्थापना कब हुई, हाल का हेडक्वार्टर कहाँ है, हाल के चेयरमैन कौन है, तो सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए एग्जाम निकालने के लिए। इसरो की स्थापना हुई थी 1969 में। कब हुई थी इसरो की स्थापना? 1969 में, और इसका हेडक्वार्टर भी क्या है? बेंगलोर में। इसरो का हेडक्वार्टर भी बेंगलोर में है और इसके जो प्रेजेंट में चेयरमैन है वो है S Somanath. S Somanath, S Somanath इसके प्रेजेंट में चेयरमैन है। ठीक है बच्चों, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 55 की तरफ चलते हैं। Which institution released the responsible AI hub and resource kit to ensure the responsible adoption of AI? Artificial intelligence होता है एआई का मतलब। एआई को जिम्मेदार रूप से अपनाने को सुनिश्चित करने के लिए किस संस्थान ने जिम्मेदार एआई हब और संसाधन किट जारी की है? जिम्मेदार एआई हब और संसाधन किट जारी की है, किसके द्वारा जारी की गई है? यह जारी की गई है नासकॉम के द्वारा। नासकॉम का जिक्र पहले भी आ चुका है, ठीक है, नासकॉम के द्वारा की गई है। नासकॉम की पूरी फॉर्म क्या होती है? नासकॉम की फुल फॉर्म होती है national, national association for commerce chamber. ठीक है, अगर हम यहां पर बात करें नासकॉम की, ठीक है, तो नासकॉम के बारे में हम पढ़ चुके हैं। पहले हम बात कर लेते हैं यहां पर नीति आयोग की। नीति आयोग की स्थापना एक जनवरी उन्नीस, दो हजार पंद्रह, एक जनवरी 2015। नीति आयोग की स्थापना 1 जनवरी 2015, ध्यान से देखना। पहले ये प्लानिंग कमीशन हुआ करता था, लेकिन अब ये नीति आयोग है। National institution for transforming India इसकी फुल फॉर्म है, national institution for transforming India. इसकी स्थापना 1 जनवरी 2015 को। इसका जो चेयरमैन होता है वो हमारे प्राइम मिनिस्टर होते हैं नरेंद्र मोदी। जो भी देश का प्राइम मिनिस्टर बनेगा वही इसका एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होता है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है बच्चों? इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। नीति आयोग का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में, ये आपको पता होना चाहिए। NASSCOM, national association of software and service companies, national association for software and service companies, NASSCOM की फुल फॉर्म है। नास्कॉम की स्थापना होती है 1988 को। नास्कॉम की स्थापना होती है बेटे 1988 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है नोएडा में, उत्तर प्रदेश के नोएडा में इसका हेडक्वार्टर है नास्कॉम का। Where is the headquarter of NASSCOM? Uttar Pradesh के नोएडा में इसका हेडक्वार्टर है। इसके जो चेयरमैन है वो है कृष्णन, कृष्णन रामानुजन। नास्कॉम के जो <clears throat> चेयरमैन है वो है कृष्णन रामानुजन, कृष्णन रामानुजन। फिर फिक्की क्या होती है? Federation of Indian chamber of commerce and industry, federation of Indian chamber of commerce and industry. अगर हम फिक्की की बात करें तो फिक्की की स्थापना होती है 1927 में। फिक्की की स्थापना होती है 1927 के अंदर। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है फिक्की का? फिक्की का हेडक्वार्टर है बच्चों न्यू दिल्ली के अंदर। कहाँ है? दिल्ली के अंदर ही इसका हेडक्वार्टर है, न्यू दिल्ली। फिक्की का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली के अंदर। और जो फिक्की के इस वक्त के चेयरमैन है वो है शुभ्राकांत पांडा। चेयरमैन कौन है फिक्की के? शुभ्राकांत पांडा। शुभ्राकांत पांडा इसके चेयरमैन है इस वक्त फिक्की के। उसके बाद है एसोचैम। एसोचैम का मतलब होता है associate chamber of commerce and industry, associated chamber of commerce and industry, associated chamber of commerce and industry. ASSOCHAM की बात कर लेते हैं, ये 1920 में बना था, ठीक है। आसचोम कब बना था? 1920 के अंदर। आसचोम की स्थापना होती है 1920 के अंदर। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है न्यू दिल्ली में, ठीक है। हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली।
इसके जो चेयरमैन है वो है सुमंत, इसके जो चेयरमैन है वो है सुमंत सिन्हा। सुमंत सिन्हा इसके चेयरमैन है। Sumant Sinha is the chairman of ASSOCHAM. ठीक है, तो ये जारी किसके द्वारा की गई थी? नासकॉम के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। NavIC and equipment of global positioning system was developed by which country? एक ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम है जिसका नाम है नेविक। किस कंट्री ने इसको डेवलप किया है ये आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसको डेवलप किया है इंडिया ने। किस कंट्री ने नेविक को डेवलप किया है? इंडिया ने। ठीक है, एक तो होता है गूगल का नेविगेशन सिस्टम और एक क्या है ये, ये है ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम जो इंडिया ने अपना खुद का बनाया है, इसका नाम है नेविक। क्या नाम है इसका? NavIC, navigation with Indian constellation. इसकी फुल फॉर्म भी आ सकती है, मैं लिख देता हूं, navigation with, navigation with, navigation with Indian constellation, constellation, navigation with Indian constellation. तो इसकी पूरी फॉर्म हो गई ने नेविगेशन एन ए वी, ठीक है, with Indian constellation, navigation with Indian constellation, NavIC इसकी फुल फॉर्म हो गई। नेविगेशन से N A V, NavIC, constellation, Indian constellation. ठीक है, किसने डेवलप किया है ये? इंडिया ने डेवलप किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Genetic engineering appraisal committee approved genetically modified version of which product for commercial cultivation? Genetic engineering मूल्यांकन समिति ने वाणिज्यिक खेती के लिए किस फसल के आनुवांशिक रूप से संशोधित संस्करण को मंजूरी दी है? किसके संस्करण को मंजूरी दी है? यहां पर मंजूरी दी गई है मस्टर्ड को, सरसों के प्रोडक्शन को यहां पर मंजूरी दी गई है आनुवांशिक तरीके से सरसों को प्रोड्यूस करने के लिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों। Which state wildlife board has approved a new service for tiger named Durgavati Tiger Reserve? It is a repeated question. Durgavati Tiger Reserve कहां पर है? मध्य प्रदेश के अंदर। वी हैव ऑलरेडी, हम इसको ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। दुर्गावती टाइगर रिजर्व कहां पर है? मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which country approved the commercial cultivation of genetically modified Indian mustard? अभी अभी हमने इससे जस्ट पिछले वाले क्वेश्चन में देखा था, ये देखो यहां पर, यहां पर अभी हम देखा था कि मस्टर्ड को क्या है, जेनेटिक इंजीनियरिंग मूल्यांकन समिति ने किसके लिए, वाणिज्यिक खेती के लिए अप्रूव दे दिया है। और इसी को ये जो आया है इसी को which country approved the commercial cultivation of genetically modified Indian mustard Brassica juncea, ठीक है, बसिका जुनसिया इसका जेनेटिकली नाम है। किस कंट्री ने इसको अप्रूव दिया है? तो आपको पता होना चाहिए ऑस्ट्रेलिया ने। ऑस्ट्रेलिया कंट्री है जो इसका सबसे पहले यूज करने वाला है। किस देश ने आनुवांशिक रूप से संशोधित भारतीय सरसों की प्रजाति, ठीक है, कौन सी प्रजाति? बसिका जुनसिया की वाणिज्यिक खेती को मंजूरी दी है। सबसे पहला कंट्री बना है ऑस्ट्रेलिया जिसने इसको खेती की जिम्मेदारी दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कंसिडर द फॉलोइंग, देखो ध्यान से, ये एक्सरसाइज है। Navy of India and Singapore conducted Singapore India maritime bilateral exercise at Visakhapatnam from October 26 से 30। तो भारत की नेवी ने और सिंगापुर की नेवी ने एक एक्सरसाइज की है, कहां पर की है? विशाखापट्टनम में। बिल्कुल सही बात है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। भारत की और सिंगापुर की नेवीज ने एक एक्सरसाइज की है, कौन से नंबर की एक्सरसाइज है यह भी आपको पता होना चाहिए। यह है ट्वेंटी नाइन्थ, बहुत पहले से एक्सरसाइज चलती आ रही है। यह है नेवीज की एक्सरसाइज, इंडिया और सिंगापुर की नेवीज ने विशाखापट्टनम में एक्सरसाइज की है। दूसरा देखो, air force of India and France, यहां पर एयरफोर्स की बात हुई है, भारत और फ्रांस की एयरफोर्स गरुड़ सेवन, गरुड़ सेवन, गरुड़ सात नाम की एक्सरसाइज करने वाली है। कहां पर करने वाली है, कहां पर किया इन्होंने? इन्होंने की है जोधपुर में। तो ये बात भी सही है, मतलब दोनों ही कथन सही है। और ये कौन से नंबर की एक्सरसाइज थी? ये थी उनतीसवें नंबर की एक्सरसाइज नेवी की, जल जल सेना की, भारत और सिंगापुर की। और ये थी गरुड़ सेवन, किस किस के बीच? भारत और फ्रांस की एयरफोर्स के बीच, सातवें नंबर की। ये कहां पे होने वाली है? जोधपुर में होने वाली है। और ये कहां पर हो चुकी है? विशाखापट्टनम में, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, विच हर्बिसाइड, हर्बिसाइड का मतलब क्या होता है? हर्बिसाइड का मतलब होता है जिससे पेड़ पौधे मरते हैं, शाकनाशी। देखना ध्यान से, हर्बिसाइड का मतलब होता है शाकनाशी। मतलब जब हम सरसों गेहूं जो की खेती करते हैं तो बीच में जो अनवांटेड पेड़ पौधे छोटे छोटे घास वगैरह उनके बीच में उग जाते हैं ना, उसको मारने के लिए ये एक पेस्टिसाइड है, मतलब हर्बिसाइड है, शाकनाशी है। ये छोटे मोटे पेड़ पौधों को जो अनवांटेड होते हैं उनको खत्म करता है, ठीक है। तो मानव, ठीक है, तो इसको बैन कर दिया गया है। क्यों बैन कर दिया गया है? क्योंकि ये जब हम खेतों में डालते हैं उसी को फर खाना हम इंसान भी खाते हैं और उसी को जानवर भी खाते हैं, तो इससे हमारी सेहत पर बुरा प्रभाव पड़ रहा है, कई प्रकार की बीमारियां उत्पन्न हो रही है, ठीक है, कई प्रकार की बीमारियां उत्पन्न हो रही है इससे। तो इसका नाम क्या है जिसको भारत सरकार ने प्रतिबंधित कर दिया है? इसका नाम है ग्लाइफोसेट। ग्लाइफोसेट इसका नाम है। ग्लाइफोसेट नाम के हर्बिसाइड को, ग्लाइफोसेट नाम के हर्बिसाइड को हमारी गवर्नमेंट ने बैन कर दिया है, क्योंकि ये वो चीज है जो हम हमारे जो सरसों गेहूं जो के आसपास जो छोटे मोटे पेड़ पौधे ज्यादा घास उग जाती है, इससे वो ग्रोथ नहीं कर पाते। इस चक्कर में हमें हर्बिसाइड डालना पड़ता है, शाकनाशी। तो धीरे धीरे डालने से क्या है कि ये धीरे धीरे हमारे इंसानों और जानवरों के ऊपर गलत प्रभाव डाल रहा है, इसलिए इसको बैन कर दिया गया भारत सरकार के द्वारा। हु रिवील्ड ए प्रोटोटाइप, एक नमूना बनाया है ह्यूमनॉइड रोबोट का, ठीक है, ह्यूमनॉइड रोबोट, मानव जैसा दिखने वाला रोबोट बनाया है जिसका नाम है ऑप्टिमस, ऑप्टिमस प्राइम, ठीक है, ऑप्टिमस प्राइम। अगर आपने ट्रांसफॉर्मर मूवी देखी है तो उसमें ऑप्टिमस प्राइम नाम का एक बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर होता है, मेन कैरेक्टर है, उसी के नाम पे इसका रखा है ऑप्टिमस। तो ये किसके द्वारा किया गया है? ह्यूमनॉइड रोबोट ऑप्टिमस के प्रोटोटाइप का खुलासा किसने किया है? ये एक ही भाई साहब कर सकते हैं और उसका नाम है इलोन मस्क। ये केवल और केवल एक ही इंसान के द्वारा किया जा सकता है जिसका नाम है इलोन मस्क। इलोन मस्क कौन है? यह है टेस्ला के संस्थापक, यह है टेस्ला के सीईओ। इलोन मस्क है टेस्ला के सीईओ। इसमें चारों ही काफी इंपॉर्टेंट नाम है। सत्य नडेला किसके सीईओ है? सत्य नडेला सीईओ है माइक्रोसॉफ्ट के। सत्य नडेला सीईओ है माइक्रोसॉफ्ट के। इलोन मस्क सीईओ है टेस्ला के। सुंदर पिचाई सीईओ है गूगल के। और मार्क जुकरबर्ग किसके? ये है फेसबुक के। इन ऑप्शन में आपको चार नाम दिख रहे हैं, चारों के चारों इंपॉर्टेंट है। यहां पर क्वेश्चन डाला गया है कि ऑप्टिमस नाम का ह्यूमन रोबोट किसके द्वारा लॉन्च किया जा रहा है? इलोन मस्क के द्वारा लॉन्च किया जा रहा है। दुनिया का सबसे ज्यादा पैसे वाला इंसान है ये, ठीक है। यहां पर सत्य नडेला कौन है? सत्य नडेला है माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ। इलोन मस्क कौन है? इलोन मस्क है टेस्ला के सीईओ। सुंदर पिचाई कौन है? सुंदर पिचाई है गूगल के सीईओ। और मार्क जुकरबर्ग कौन है? मार्क जुकरबर्ग है फेसबुक के सीईओ। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों। Union Minister of Petroleum and Natural Gas Hardeep Singh Puri has inaugurated Asia's largest compressed biogas. Asia का सबसे बड़ा कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट लॉन्च किया है। कहां पर लॉन्च किया है यह जानना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कहां पर लॉन्च किया गया है ये? ये लॉन्च किया गया है पंजाब के अंदर।
हमारे जो पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मिनिस्टर है जिनका नाम है हरदीप सिंह पुरी, इन्होंने एशिया का सबसे बड़ा कंप्रेस्ड बायोडीजल प्लांट लॉन्च किया है। संपीड़ित बायोगैस का एक प्लांट लॉन्च किया है जो कि एशिया का सबसे बड़ा है। कहां पर लॉन्च किया है? पंजाब के अंदर लॉन्च किया है। ये आपको पता होना चाहिए। इसके बाद चलते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Consider the following statement regarding the security security exercise Power X. Cyber सुरक्षा अभ्यास पावर एक्स के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन क्या है? The objective of exercise was to recognise, analyse and respond to cyber incident in OT and IT and OT system. जो हमारा <clears throat> IT sector और ओटी सेक्टर होता है, इसके अंदर जो चीजें हैं उसको रिकॉग्नाइज करना, एनालाइज करना और रेस्पॉन्ड करना। इस अभ्यास का उद्देश्य IT और ओटी प्रणालियों में साइबर घटना को पहचानना, विश्लेषण करना और उनका जवाब देना था। बिल्कुल सही बात है, जवाब देना था, ठीक है। Sorry, the theme of the exercise was defending cyber induced disruption in IT OT infrastructure. इसकी थीम क्या थी? ये जो पावर एक्स ऑर्गेनाइज, ये जो पावर एक्स एक्सरसाइज थी, इसकी थीम क्या थी? अभ्यास का विषय आईटी ओटी बुनियादी ढांचे में साइबर प्रेरित व्यवधान का बचाव करना। देखो साइबर सिक्योरिटी को बहुत ज्यादा खतरा है आज के जमाने में, लोग कंप्यूटर सिस्टम को हैंग कर लेते हैं, उसी से बचाव के लिए ये किया गया है। तो इसके दोनों ही ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Chandrayaan 2 mapped the abundance of on the moon for the very first time using the Chandrayaan 2। ध्यान से समझना इस क्वेश्चन को, बहुत इंपॉर्टेंट है। हमने फिर एक और अचीवमेंट लिया है। चंद्रयान 1 ने सबसे पहले चंद्रमा पर पानी खोजा था और ये चंद्रयान 2 है जो हमने 2019 में लॉन्च किया था, इसने सबसे पहले चंद्रमा पर सोडियम की खोज की है। हमारे चंद्रयान 2 मिशन ने, ठीक है, हमारे चंद्रयान 2 ने ऑर्बिटर पर Chandrayaan 2 large area soft x-ray spectrum का उपयोग करके पहली बार चंद्रमा पर सोडियम की प्रचुरता का मानचित्रण किया है कि चंद्रमा पर सोडियम भरा पड़ा है, ठीक है। चंद्रयान 2 को कब लॉन्च किया गया? 22 जुलाई। चंद्रयान 2 को लॉन्च किया था बच्चों 22 जुलाई 2022। चंद्रयान 2 को लॉन्च किया था 22 जुलाई 2022 और इसने खोजा है सोडियम की प्रचुरता को। सोडियम की मात्रा मिली है हमारे चंद्रमा पर। <clears throat> हम दो लॉन्च कर चुके हैं, तो फिर चंद्रयान 1 के बारे में भी बात कर लेते हैं। चंद्रयान 1 को आपको पता है कब लॉन्च किया गया था? इसको किया था 22 अक्टूबर 2008।
चंद्रयान एक को लॉन्च किया था बच्चों 22 अक्टूबर 2008, और इस चंद्रयान एक ने वहां पर खोजा था पानी, वाटर। मतलब एक्चुअल में वाटर नहीं खोजा था, वाटर क्रिस्टल के रूप में सॉलिड वाटर खोजा था कि वहां पर पानी की मौजूदगी है, ठीक है। तो ये दोनों चीज आपको पता होना चाहिए। चंद्रयान एक ने पानी खोजा, 22 अक्टूबर 2008 को लॉन्च किया गया था। चंद्रयान टू जो हमने दो हज़ार, 2019 में लॉन्च किया गया था, सॉरी इसको 2019 में लॉन्च किया गया था बच्चों, 2019 कर लेना इसको, 2022 तो चल रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अग्नि मिसाइल के संबंध में से निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हमें कथनों पर विचार करना है, क्या क्या कथन है। The Agni Prime new generation ballistic missile was successfully tested in India. ठीक है, अग्नि प्राइम हमने सक्सेसफुल टेस्ट कर लिया है, ये इसका तीसरा टेस्ट था, दो टेस्ट इससे पहले हो चुके हैं, ठीक है। दूसरा, this was the missile Agni Prime third straight successful test. पहला टेस्ट पास कर लिया, ठीक है। पहला टेस्ट इसके द्वारा किया गया था, पहला टेस्ट किया गया था 28 जून 2021 को। 28 जून 2021 को पहला टेस्ट किया गया था। इसका दूसरा टेस्ट कब किया गया था? 18 दिसंबर 2021 को। और इसका तीसरा टेस्ट किया गया है 21 अक्टूबर को। 21 अक्टूबर 2022 को इसका तीसरा टेस्ट किया गया है। 21 अक्टूबर 2022 को तीसरा टेस्ट किया गया है और यह भी इसने पास कर लिया है। तीसरा है, this test has demonstrated the system's accuracy and dependability. ठीक है, इस टेस्ट ने भारत बनाम श्रीलंका, ये कहां से आ गया? ये इसका आंसर नहीं है भाई, गलत मैच हो गया ये, ठीक है। This test has demonstrated the system accuracy, system की एक्यूरेसी चेक करने के लिए, ठीक है, और उसकी डिपेंडेबिलिटी, कितना डिपेंडेबल है वो, कितना उस पर विश्वास किया जा सकता है। तो इसके लिए तीनों के तीनों ऑप्शन सही है बच्चों, इसमें आपके तीनों के तीनों ऑप्शन सही है। देखो एक बात ध्यान रखना, 1983 में आपको पता है, 1983, 1983 में एक प्रोग्राम चलाया गया था। उस प्रोग्राम का नाम था बच्चों integrated, integrated guided missile development programme, integrated guided missile development programme, integrated guided missile development programme 1983 में स्टार्ट किया था। उस वक्त इसके चेयरमैन हमारे अब्दुल कलाम, डॉक्टर अब्दुल कलाम थे, ठीक है, जो हमारे राष्ट्रपति है। इसके अंतर्गत हमने 5 मिसाइलें बनाई थी, अग्नि, त्रिशूल, आकाश, नाग और पृथ्वी। अग्नि, त्रिशूल, आकाश, नाग और पृथ्वी।
Integrate integrated integrated guided missile development programme उन्नीस सौ तिरासी में स्टार्ट किया था, आपको पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है। इसी से आज हम इतने पावरफुल हैं। इसके अंतर्गत पांच मिसाइलों का निर्माण किया गया था, आपको उनके नाम भी पता होने चाहिए। एक था अग्नि, एक था त्रिशूल, एक था आकाश, एक था नाग और एक था पृथ्वी। लेकिन ये जो अग्नि मिसाइल है ये 1983 की बनती जा रही है, तो ये ओल्ड वर्जन था, इसलिए हमने नया नाम इसको दिया है अग्नि प्राइम। ये नेक्स्ट जनरेशन की मिसाइल है और जो अग्नि प्राइम है इसकी रेंज कितनी है? इसकी मैक्सिमम रेंज है 2000 किलोमीटर तक। अग्नि प्राइम न्यू जनरेशन मिसाइल की रेंज है, मैक्सिमम रेंज है 2000 किलोमीटर तक, ठीक है, 2000 किलोमीटर तक। किसके द्वारा बनाया जा रहा है? देखो, जब भी भारत में मिसाइल का निर्माण किया जाता है तो डीआरडीओ के द्वारा किया जाता है, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। किसके द्वारा बनाया गया ये? डीआरडीओ। और जब भी हमारे यहां पर सैटेलाइट छोड़े जाते हैं, उपग्रह छोड़े जाते हैं, उसके लिए हमारे पास इसरो है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ बच्चों। The Indian Space Research Organisation plans to launch its third lunar mission. लो भाई, खुशखबरी की बात है, तीसरा चंद्रयान मिशन आने वाला है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो किस माह में अपना तीसरा चंद्र मिशन लॉन्च करने की तैयारी में है, यह आपको पता होना चाहिए। कब करेगा? यह करेगा जून 2023 में। जून 2023 में चंद्रयान 3 आने वाला है। जून 2023 में चंद्रयान 3 आने वाला है। अभी अभी हमने दो चंद्रयान मिशन देखे हैं। क्वेश्चन नंबर 65 को देखो। क्वेश्चन नंबर 65 में चंद्रयान 1 कब लॉन्च हुआ? 22 अक्टूबर 2008। पानी खोजा इसने, लिख लेना कॉपी में, ठीक है, बार बार नहीं आती है चीजें। दूसरा चंद्रयान मिशन अभी जिसने सोडियम खोजा है, इसको लॉन्च किया गया था 22 जुलाई 2019 में, कोरोना के टाइम में। पाकिस्तान ने काफी मजाक भी उड़ाई थी, लेकिन अब पाकिस्तान देख के अंदर अंदर सकपका रहा होगा किसने तो सोडियम की खोज कर ली। जो पाकिस्तान का खरगोश जैसा दिखने वाला विदेश मंत्री है, ठीक है, फवाद चौधरी, उसने कहा था कि भारत ने चंद्रयान मिशन भेजकर क्या किया, भारत फालतू पैसा बर्बाद कर रहा है, पैसे की बर्बादी नहीं है, हमने सोडियम खोज लिया है, ठीक है। इसके बाद चलते हैं, अपना जो क्वेश्चन चल रहा है, चंद्रयान 3 हम लॉन्च करने वाले हैं जून 2023 में, लिख लेना इस बात को, चंद्रयान को हम जून 2023 में लॉन्च करने वाले हैं। इससे पहले हम देख चुके हैं हमारा इसरो आईएसआरओ जो इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है उसकी आपको हर एक चीज पता होनी चाहिए। इसरो की स्थापना की गई थी 15 अगस्त 1969 को। 15 अगस्त 1969 को इसरो की स्थापना की गई है। इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ है? छापना इसको। इसरो का हेडक्वार्टर है बेंगलोर में, और इसरो के जो चेयरमैन है वो है एस सोमनाथ।
इसरो के जो चेयरमैन है वो है एस सोमनाथ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों। The heaviest rocket L V M three of ISRO will launch Khalistan satellite of British startup OneWeb. एक ब्रिटिश कंपनी है वन वेब, इसके कितने सैटेलाइट को हमारा ये वाला जिसका नाम है launch vehicle mark three, L V M three, L A U N C H, launch vehicle mark three, launch vehicle mark three इसका पूरा नाम है। ये हमारा सबसे हैवीएस्ट रॉकेट है, इसको कई बार बाहुबली के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। इसके अंतर्गत कितने सैटेलाइट को छोड़ा जाएगा? इसके अंतर्गत बच्चों 36 सैटेलाइट को छोड़ा जाएगा। और ये 36 सैटेलाइट किसके हैं? ये 36 सैटेलाइट है one web broadcast communication satellite, ठीक है, ठीक है। कहां से छोड़ा जाएगा? श्रीहरिकोटा से। अब अगर यहां पर इसरो का जिक्र आया है तो आपको एक बात पता होनी चाहिए, हमारे दो मेन लॉन्चिंग साइट है, हमारी दो मेन लॉन्चिंग साइट है। एक का नाम है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, सतीश धवन, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, सतीश धवन स्पेस सेंटर। कहां पर है सतीश धवन स्पेस सेंटर? यह है श्रीहरिकोटा, आंध्र प्रदेश। कहां पर है? श्रीहरिकोटा, श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश के अंदर। और एक और हमारी लॉन्चिंग साइट है इसरो की, उसका नाम है विक्रम साराभाई। क्या नाम है उसका? विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र। इसको कॉपी में साथ के साथ नोट करते जाना, यहीं से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, यहीं से क्वेश्चन आते हैं। आप करंट अफेयर पढ़ रहे हैं इसका मतलब ये नहीं है, करंट अफेयर का पूछने का भी तरीका बदल दिया गया है। आज केवल वो क्वेश्चन नहीं आते जो करंट अफेयर में चल रहे हैं, उस करंट अफेयर के टॉपिक से रिलेटेड आसपास की जितनी भी जानकारियां हैं आपको पता होनी चाहिए अगर आपको एग्जाम निकालना है। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र ये कहां पर है? ये पड़ता है थुम्बा में। और थुम्बा कहां है? केरल में। ये पड़ता है थुम्बा में। तो ये हमारी दो स्पेशल लॉन्चिंग साइट है इसरो की, ठीक है। थोड़े दिनों में तीसरी भी तैयार होने वाली है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अब हम पढ़ेंगे स्पोर्ट्स और प्लेयर्स, मतलब खेल और खिलाड़ी। हमने राष्ट्रीय स्तर की घटनाएं पढ़ ली, हमने इंटरनेशनल लेवल की घटनाएं पढ़ ली, उसके बाद हमने बैंकिंग की घटनाएं पढ़ ली, उसके बाद हमने साइंस एंड टेक्नोलॉजी की घटनाएं पढ़ी है। अब हम पढ़ेंगे क्या? स्पोर्ट्स एंड प्लेयर्स, खेल एवं खिलाड़ियों से संबंधित घटनाएं। देखो क्वेश्चन नंबर 69 को देखते हैं। Which racing driver won the Formula One Singapore Grand Prix? Singapore Grand Prix का टाइटल, यहां से एक क्वेश्चन डलता ही बेटा, स्पोर्ट्स से एक या दो क्वेश्चन आएंगे ही। और ग्रांड प्रिक्स मतलब ये जो फॉर्मूला रेस होती है जिसमें बहुत तेज गाड़ी भगाई जाती है, वो तो आने वाला ही है। ये जो सिंगापुर ग्रांड प्रिक्स है इसको जीता है सर्जियो परेज ने। सर्जियो परेज, सर्जियो परेज किसके खिलाड़ी हैं? रेड बुल कंपनी के खिलाड़ी है, ये भी पूछा जा चुका है।
सर्जियो परेज रेड बुल के लिए गाड़ी चलाते हैं, यह भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। दूसरे नंबर पर है चार्ल्स रेकलेक, ये पहले नंबर पे आए हैं। इस क्वेश्चन का आंसर है सर्जियो परेज। हराया किसको है? चार्ल्स को। चार्ल्स किसके लिए चलाते हैं गाड़ी? ये चलाते हैं फेरारी के लिए। बहुत ही कम पॉइंटों से रहे हैं। दूसरे नंबर पर लूजर है चार्ल्स लेक्लर्स, लेक्लर्स फरारी के लिए चलाते हैं, ठीक है। तो grand prix, Singapore grand prix किसने जीता है? सर्जियो परेज ने रेड बुल के लिए चलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Sajan Prakash, very very important question. Sajan Prakash who recently won 8 medal, 8 medal जीते हैं इस इंसान ने। आएगा ही ये क्वेश्चन, आएगा ही ये क्वेश्चन, लिख के ले लेना भले। Sajan Prakash who recently won 8 medal at the 36th national games. देखो अब अभी थोड़े दिन पहले 36वें नेशनल गेम्स कंक्लूड हुए हैं। कहां पर हुए हैं? गुजरात के अंदर। ये किस खेल से संबंधित है? लिखना इसको बच्चों, ये तैराकी से संबंधित है, स्विमिंग से संबंधित है। स्विमिंग में इन्होंने 8 मेडल जीते हैं, 8 मेडल स्विमिंग में जीते इन्होंने। इसमें से 5 इन्होंने गोल्ड जीते हैं, 5 जीते हैं गोल्ड, 2 क्या जीते हैं सिल्वर, और एक क्या जीता है ब्रॉन्ज। ये स्वर्ण पदक जीते हैं 5, 2 इन्होंने रजत पदक जीते हैं, 2 रजत पदक जीते हैं और एक है कांस्य पदक। साजन प्रकाश 36वें राष्ट्रीय खेल अभी अभी समाप्त हुए हैं, गुजरात में हुए हैं, गुजरात ने इनको होस्ट किया था, ठीक है। इसके अलावा साजन प्रकाश ने 8 मेडल जीते हैं। किससे संबंधित है ये? तैराकी से संबंधित है। अरे 36वें जो नेशनल गेम्स है कहां पे हुए हैं? गुजरात में। लेकिन हमें पता होना चाहिए कि 37वें कहां होंगे, छापना इसको, 37वें कहां होंगे? 37वें होंगे गोवा के अंदर। 36वें नेशनल गेम गुजरात में, 37वें होंगे गोवा के अंदर। और स्विमिंग से संबंधित कौन है? साजन प्रकाश। साजन प्रकाश तैराक है, इन्होंने 8 मेडल जीते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट चलते हैं बेटा अगले क्वेश्चन की तरफ। इससे पहले कि हम अगले क्वेश्चन की तरफ जाएं, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहां पर हमें थीम भी पता होनी चाहिए। ये जो 36 राष्ट्रीय खेल हुए हैं, 36वें राष्ट्रीय खेल हुए हैं, इसके अंतर्गत जो थीम है वो क्या है? थीम को ध्यान से लिखना बेटा। 36वें राष्ट्रीय खेलों की थीम थी खेल में एकता का उत्सव। खेल में एकता का उत्सव, मैं इसको इंग्लिश में भी लिखूंगा, खेल में एकता का उत्सव, मतलब सेलिब्रेटिंग यूनिटी थ्रू स्पोर्ट्स।
Celebrating unity with sports. छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल गुजरात में हुए हैं। थीम जरूर लिखना, क्या है थीम? खेल में एकता का उत्सव, ठीक है, सेलिब्रेटिंग यूनिटी विद स्पोर्ट्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। खेल से तो क्वेश्चन आना ही है, चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है। Who has been selected as the thirty sixth president of BCCI? BCCI के छत्तीसवें प्रेसिडेंट बन गए हैं बेटा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। कौन बने हैं? वो बने हैं <clears throat> रोजर बिन्नी। पहले कौन थे? पहले थे हमारे सौरभ गांगुली। तो हमारे पैंतीसवें प्रेसिडेंट कौन थे बीसीसीआई के? सौरव गांगुली। अब छत्तीसवें प्रेसिडेंट किसको बना दिया गया है? छत्तीसवां प्रेसिडेंट बना दिया गया है रोजर बिन्नी को। इसको नाम को देख के कंफ्यूज नहीं होना है, ये इंडियन ही है भाई। रोजर बिन्नी एक इंडियन प्लेयर है, नाम से आपको लग रहा है कि पता नहीं न्यूजीलैंड या साउथ अफ्रीका का कहीं का होगा, लेकिन रोजर बिन्नी इंडिया का ही है, ठीक है। इसके बाद हम बात करेंगे बीसीसीआई की। बीसीसीआई, बीसीसीआई कौन है? जो भारत में क्रिकेट को कंट्रोल करता है, भारत में क्रिकेट से संबंधित गतिविधियों को कंट्रोल करता है, उसको बीसीसीआई कहते हैं। और जो इंटरनेशनल बॉडी है उसको आईसीसी कहते हैं, जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्रिकेट को कंट्रोल करता है। बीसीसीआई की स्थापना हुई थी 1928 में। बीसीसीआई की स्थापना हुई थी 1928 में। बीसीसीआई का हेडक्वार्टर कहाँ है? बीसीसीआई का हेडक्वार्टर है मुंबई में। कहाँ है? मुंबई। और इसके देश कितने देश इसके मेंबर हैं? बयालीस से ज्यादा देश इसके मेंबर है बीसीसीआई के। ये कोई छोटी मोटी बॉडी नहीं है, ये इतनी बड़ी बॉडी है कि ये आईसीसी को भी टक्कर देती है। आईसीसी भी इसी के ऊपर चलता है, जैसा ये कहती है आईसीसी वैसा ही करता है। देखो पैसे की पावर है, सबसे ज्यादा कमाई आईसीसी को बीसीसीआई करके देता है और उसमें सबसे इंपॉर्टेंट रोल है हमारे आईपीएल का। आईपीएल के थ्रू जो कमाई होती है उसका काफी कुछ हिस्सा आईसीसी के पास जाता है, ठीक है। इसके बाद बयालीस कंट्रीज है। अब एक बात और ध्यान से देखना, <clears throat> सेक्रेटरी कौन है बीसीसीआई के? सेक्रेटरी या सचिव। मैंने पहले क्वेश्चन में भी लिखवाया था कि बीसीसीआई के सेक्रेटरी अमित शाह के बेटे जय शाह। बीसीसीआई के सेक्रेटरी है अमित शाह के बेटे जय शाह। हमारे जो मेंस टीम है उसके कौन से कोच कौन है? मेंस टीम के कोच, मेंस टीम के कोच है राहुल द्रविड़। मेंस टीम के कोच है राहुल द्रविड़। और वुमेन्स टीम के कोच कौन है? वुमेन्स टीम के कोच है रमेश पवार।
रमेश पंवार लड़की का नाम है भाई, लड़के का नाम नहीं है, ठीक है। रमेश पंवार हमारे वुमेन्स टीम के कोच है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, आ जाओ बच्चों। Which of the following team has won the Air Force lawn tennis championship? Air Force lawn tennis championship organise कराई गई थी head at the quarter of Vayusena Nagar Nagpur में। मतलब ये जो एयरफोर्स है वहां पर एक प्रतियोगिता हुई थी लॉन टेनिस की, लॉन टेनिस की प्रतियोगिता हुई थी, कहां पर हुई थी? नागपुर में हुई थी, ठीक है। इसको जीता कौन? इस प्रतियोगिता को जीता कौन? इसमें सारी कमांड्स खेल रही थी, इसको जीता था वेस्टर्न कमांड ने। किसने जीता था? पश्चिमी वायु कमान ने इसको जीत लिया है। इसमें ईस्टर्न कमांड भी थी, वेस्टर्न कमांड भी थी, सेंट्रल कमांड भी थी और साउथर्न कमांड भी थी। लेकिन कौन ले गई इस ट्रॉफी को? वेस्टर्न एयर कमांड। किसको? लॉन टेनिस चैंपियनशिप जो कि नागपुर में हुई है। अब यहां पर हमें कुछ चीजों का पता होना चाहिए। जो हमारे एयर चीफ मार्शल है, एयर चीफ मार्शल, ठीक है, जो हमारे वायुसेना के अध्यक्ष है, उनका नाम क्या है? विवेक राम चौधरी। वायुसेना के अध्यक्ष, मैं यहां पर एक तरफ अध्यक्ष लिख रहा हूं और एक तरफ इनके नाम, ठीक है। वायुसेना के अध्यक्ष कौन है? वायुसेना के अध्यक्ष है विवेक राम चौधरी। विवेक राम चौधरी वायुसेना के अध्यक्ष है। अगर ये वायुसेना के अध्यक्ष है तो फिर एडमिरल कौन है? मतलब हमारे जो जल सेना है उसके कौन है? जल सेना। जल सेना में जो पोस्ट होती है उसको एडमिरल कहा जाता है। जल सेना अध्यक्ष है हमारे आर हरि कुमार। जल सेना अध्यक्ष कौन है? आर हरि कुमार। वायुसेना अध्यक्ष हो गए, जल सेना अध्यक्ष हो गए, तो हमें थल सेना अध्यक्ष का भी पता होना चाहिए, और यह है हमारे मनोज पांडे। थल सेना के अध्यक्ष कौन है? मनोज पांडे। आपको पता है हमारे पहले सीडीएस, देखो हमारे जो राष्ट्रपति होते हैं तीनों सेनाओं के सर्वसेनापति होते हैं, तीनों सेनाओं के जो ये वायुसेना अध्यक्ष, जल सेना अध्यक्ष, थल सेना अध्यक्ष। वायुसेना अध्यक्ष को कहा जाता है एयर चीफ मार्शल, कौन है? विवेक राम चौधरी। जल सेना अध्यक्ष को कहा जाता है एडमिरल, कौन है? आर हरि कुमार। और थल सेना अध्यक्ष को कहा जाता है जनरल, वो कौन है? मनोज पांडे। ये तीनों पहले किसको कमांड करते थे? हमारे राष्ट्रपति को, राष्ट्रपति को करते थे। लेकिन इन तीनों को मिलाने के लिए एक पोस्ट का निर्माण किया गया जिसको हम जानते हैं सीडीएस के नाम से। CDS, chief of defence staff. Chief of defence staff. पहले सीडीएस कौन है हमारे? पहले सीडीएस थे हमारे विपिन रावत। लेकिन विपिन रावत जी की डेथ हो जाती है एक हेलीकॉप्टर क्रैश में कुन्नूर में। उसके बाद हमारे सेकंड सीडीएस चुने जाते हैं अनिल चौहान। इस वक्त जो हमारे सीडीएस है सेकंड वो है अनिल चौहान, ये आपको पता होना चाहिए।
ये आपको पता होना चाहिए अनिल चौहान हमारे सेकंड सीडीएस है। यहां पर केवल क्वेश्चन ये आया है कि फोर्स लॉन टेनिस को किसने जीता है, लेकिन अगर इसका जिक्र हुआ है तो आपको इससे रिलेटेड सारी चीजें पता होनी चाहिए। एटलीस्ट इन इंसानों के नाम तो आपको पता ही होना चाहिए अगर आपको एग्जाम निकालना है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Who has won the 2022 formula AI United Nations State Grand Prix? United Nations State Grand Prix को किसने जीता है? छापना बेटा इसको। United Nations space grand prix को जीता है मैक्स वर्स्टपन ने। सिंगापुर को किसने जीता था? सर्जियो परेज ने। यहां पर यूएसए स्टेट ग्रांड प्रिक्स को किसने जीता है? यहां पर मैक्स वर्स्टपन ने जीता है। मैक्स वर्स्टापेन है, वर्स्टपन इसका सही उच्चारण होगा, मैक्स वर्स्टपन। मैक्स वर्स्टपन किसके लिए गाड़ी चलाते हैं? ये भाई साहब भी चलाते हैं रेड बुल के लिए। मैक्स वर्स्टपन भी गाड़ी चलाते हैं रेड बुल के लिए। हराया किसने इनको? इन्होंने हराया है लेविस हैमिल्टन को। सबसे दुनिया के सबसे नंबर वन खिलाड़ी है लेविस हैमिल्टन, इनको हराया है। और लेविस हैमिल्टन किसके लिए चलाते हैं आपको पता है? लेविस हैमिल्टन गाड़ी चलाते हैं मर्सिडीज के लिए। लेविस हैमिल्टन चलाते हैं मर्सिडीज के लिए, मर्सिडीज के लिए चलाते हैं। तो USA grand prix Max Verstappen ने जीती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों। Question number 74, name the official mascot of FIFA women's world cup Australia and New Zealand. ध्यान से करना भाई, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या क्वेश्चन है? जो मस्कट है, देखो मस्कट का मतलब होता है शुभंकर। शुभंकर हम बोलते हैं ना कि ये ऐसा करेंगे तो शुभ होगा, कोई भी काम होगा वो शुभ माना जाएगा। मस्कट का मतलब होता है शुभंकर। तो ये जो फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप होने वाला है ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में, फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप, सबसे पहले तो आप मस्कट को देख लो, किसको बनाया है? ताजुनी को। मस्कट का नाम है ताजुनी। कौन है मस्कट? ताजुनी को बनाया गया है मस्कट, ठीक है। FIFA women's world cup Australia और न्यूजीलैंड के द्वारा होस्ट किया जाएगा 2023 में। रट लेना इस बात को, 2023 में महिलाओं के लिए जो फीफा वर्ल्ड कप होता है, फीफा का मतलब फुटबॉल से संबंधित है, ये कहां पे होगा? ये होगा न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया में। और ये कौन सा एडिशन होगा? ये होगा नाइन्थ एडिशन, ये होगा नौवां एडिशन। कहां पे होगा? फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप कौन कौन होस्ट करेगा इसको? ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड दोनों होस्ट करेंगे।
इसकी मेजबानी ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड दोनों के द्वारा की जाएगी, ठीक है। <clears throat> यह है नाइन्थ एडिशन। आठवां एडिशन कहां हुआ था वो भी आपसे पूछा जा सकता है, क्योंकि फीफा वर्ल्ड कप होता इतना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आठवां महिलाओं का फीफा वर्ल्ड कप कहां हुआ था? फ्रांस में हुआ था। कब हुआ था? 2019 में। 2019 में हुआ था और फ्रांस में हुआ था, यह भी आपको पता होना चाहिए। यह नाइन्थ एडिशन है जो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में होने वाला है। आठवां एडिशन हुआ था 2019 में फ्रांस के अंदर, ठीक है। बात कर लेते हैं फीफा की। Federation of international football federation, federation of international football association इसका पूरा नाम है। कब की गई थी फीफा की स्थापना? 21 मई 1904। फीफा की स्थापना की गई थी 21 मई 1904। कहां पे की गई थी फीफा की स्थापना? जुरिच। जुरिच पड़ता है स्विट्जरलैंड में। फीफा ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना 21 मई 1904 को की गई थी। जुरिच, जुरिच नाम का एक शहर है स्विट्जरलैंड का, ठीक है, इसमें इसकी स्थापना की गई थी। और इसका प्रेसिडेंट भी आपको पता होना चाहिए, जियानी इन्फेंटिनो। कौन है इसके प्रेसिडेंट, अध्यक्ष कौन है इसके? जियानी इन्फेंटिनो। लिख देता हूं मैं, जियानी। कौन है भाई फीफा के अध्यक्ष? जियानी इन्फेंटिनो। कब बना था? 21 मई 1904 को। कहां पे हेडक्वार्टर है? जुरिच के अंदर। और फीफा ही दुनिया में सबसे ज्यादा फुटबॉल, मतलब फुटबॉल को कंट्रोल करने की बॉडी कौन है? फीफा वर्ल्ड कप है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मस्कट क्या था भाई? तजूनी था, रट लेना इस चीज को। कहां पे हो रहा है? ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में। कब होगा? 2023 में होगा। हर एक बात को नोट करते जाना। नेक्स्ट चीज, who among the following won the Meltwater champion chess tour in 2018, 2022, अक्टूबर 2022। छापना इसको बच्चों, मैग्नस कार्लसन। मैग्नस कार्लसन दुनिया के नंबर 1 किसके खिलाड़ी हैं? चेस के। किस कंट्री से बिलोंग करते हैं? ये करते हैं नॉर्वे से। मैग्नस कार्लसन ने जीता है, क्या जीता है? Meltwater champion chess tour title 2022। Magnus Carlsen Norway से बिलोंग करते हैं, दुनिया के नंबर 1 खिलाड़ी है, ठीक है। मैग्नस कार्लसन। अब दुनिया में जो चेस को कंट्रोल करती है उसका नाम है फिडे।
एक FIDE नाम की एक संगठन है या बॉडी है, यही पूरी दुनिया में चेस को कंट्रोल करता है। इसका निर्माण हुआ था 1924 में। फिडे का निर्माण हुआ था 1924 में। फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल डे इचेज इसका नाम है, फुल फॉर्म, ठीक है। इसका निर्माण हुआ था 1924 में और इसका हेडक्वार्टर है लॉजेन। लॉजेन में इसका हेडक्वार्टर है और लॉजेन पड़ता है स्विट्जरलैंड के अंदर। देखो ज्यादातर दुनिया के हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड में है। स्विट्जरलैंड छोटा सा देश है लेकिन उसकी कमाई कहां से होती है? जितने भी बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, दुनिया भर के नेता, दुनिया भर के स्पोर्ट्स पर्सन, दुनिया भर के लोग, सब कुछ स्विट्जरलैंड में जाएंगे। अगर हेडक्वार्टर है तो वहां पर अच्छा खासा पैसा मिलता है। इकोनॉमी जो स्विट्जरलैंड की है इसी के बेस पे चलती है। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज, वहां पर स्विस Bank है जहां पर दुनिया भर का काला धन जमा करवाया जाता है। हमारे नेताओं पर भी आए दिन एग्जाम लगता रहता है कि उनका सारा पैसा कहां जमा है, स्विस Bank के अंदर, लेकिन वो स्विस Bank बताता नहीं है। क्वेश्चन नंबर 76 की तरफ चलते हैं। Consider the following statement regarding Women Asia Cup. Women Asia Cup कहां पे हुआ, होस्ट किसने किया है भाई इसको? इसको होस्ट किया है बांग्लादेश ने। वुमन एशिया कप को किसने होस्ट किया है? बांग्लादेश ने। ध्यान से देखना, पहला स्टेटमेंट है India defeated Sri Lanka by 8 wicket in the finals of Women Asia Cup 2022। Women Asia Cup 2022 Bangladesh में हुआ है। इंडिया ने श्रीलंका को हरा दिया है 8 विकेट से। इंडिया ने हराया है श्रीलंका को 8 विकेट से, पता होना चाहिए आपको फाइनल मैच के अंदर, मतलब टाइटल कौन ले गया है? इंडिया लेके चला गया है टाइटल, ठीक है। अब तक इंडिया 7 बार ये प्रतियोगिता जीत चुका है। ये जो एशिया कप है, ठीक है, महिलाओं का, 7 बार इंडिया के पास ये टाइटल आ चुका है। इस बार 2022 का टाइटल भी इंडिया ही लेके चला गया है। दूसरा स्टेटमेंट देखो, India has bagged the position for the 7th time. 7 bar women Asia cup cricket Bharat जीत चुका है, ये भी बिल्कुल सही बात है। तीसरा स्टेटमेंट देखो, the final match of India versus Sri Lanka Asia Cup 2022 took place in Sylhet International Cricket Stadium. ये जो Sylhet international, Sylhet International Cricket Stadium कहां पड़ता है? ये बांग्लादेश में। मैंने अभी आपको बताया कि होस्ट कंट्री कौन है, मेजबान कंट्री कौन है, बांग्लादेश में हो रहा है। तो फाइनल मैच कहां पे खेला गया? सिलहट में। फाइनल मैच में इंडिया ने श्रीलंका को हरा दिया है 8 विकेट से और भारत ये टाइटल 7वीं बार भी अपने नाम कर चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसके तीनों ऑप्शन सही है, मतलब answer A will be the correct answer, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 77 को देखो, rest of India, rest of India has defeated which team to win Irani Cup 2022। Irani Cup 2022 चल रहा है at the Saurashtra cricket stadium Rajkot में। ईरानी कप चल रहा है भाई।
ईरानी कप चल रहा है 2022 का। तो रेस्ट ऑफ इंडिया ने किसको हराया है? रेस्ट ऑफ इंडिया ने किसको हराया है? रेस्ट ऑफ इंडिया ने हराया है सौराष्ट्र को। सौराष्ट्र को डिफीट किया है रेस्ट ऑफ इंडिया ने। विजेता कौन है? विनर कौन है? Rest of India. और लूजर कौन है? ठीक है, कौन हारा है? सौराष्ट्र। सौराष्ट्र को हराया है रेस्ट ऑफ इंडिया ने। ईरानी कप कौन ले गया है? कौन ले गया है? Rest of India Irani cup ले गया है। ठीक है, कहां पर हुआ था ये? गुजरात में हुआ था, राजकोट में। कहां पर हुआ था भाई? गुजरात के राजकोट में। ध्यान रखना इस बात का। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। What is the name of the mascot unveiled for 2023 FIFA Women's World Cup? It is again a repeated question. बहुत सारे रिपीटेड क्वेश्चन आ रहे हैं इसमें, चलो कोई बात नहीं। क्या था ये? तजुनी। और ये जो 2023 का फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप है ये कौन होस्ट कर रहा है? ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड। कौन सा एडिशन है? ये है नाइन्थ एडिशन। ठीक है, आगे चलते हैं। कमलप्रीत कौर, ध्यान से देखना इसको। Kamalpreet Kaur has been banned for 3 years by Athlete Integrity Union for using the prohibited substance. <clears throat> क्या नाम है सबस्टेंस का? सबस्टेंस का नाम है स्टेनोजोलोल। She is related with which sports? किस स्पोर्ट्स से संबंधित है ये, ये आपको पता होना चाहिए। ये जो है कमलप्रीत कौर, ये डिस्कस थ्रोवर है। आपने देखा होगा कई बार चक्रे घुमा के फेंकते हैं, ठीक है, ये जो चक्रे घुमा के ऐसे घुमा के फेंकी जाती है, इसी को कहा जाता है डिस्कस थ्रोवर। तो कमलप्रीत कौर को बैन कर दिया गया है। क्यों बैन कर दिया गया है? क्योंकि ये ले रही थी, क्या ले रही थी? ये स्टेनोजोलोल ले रही थी। देखो कई बार एथलीट या स्पोर्ट्स पर्सन एनर्जी बूस्ट करने के लिए इसका प्रोडक्ट करते हैं, ठीक है, इस नशीली दवा का ड्रग का यूज करते हैं ताकि उनको एनर्जी बूस्ट हो जाए। तो इसकी वजह से इसको बैन कर दिया गया है। कमलप्रीत कौर का संबंध किस खेल से है? डिस्कस थ्रोवर से। Who among the following has won the world billiard championship 150 title? Again world billiard championship 150 title कौन लेके गया है ये टाइटल? मुझे तो एक ही इंसान लग रहा है जो इस टाइटल का हकदार लग रहा है, वो है पंकज आडवाणी। पंकज आडवाणी इस टाइटल को अब तक 5 बार जीत चुके हैं। कौन से टाइटल को? ध्यान से देखना, विश्व बिलियर्ड चैंपियनशिप 150 अप खिताब, मतलब वर्ल्ड बिलियर्ड चैंपियनशिप 150 रनअप, 5 बार ये टाइटल, इस टाइटल को 5 बार अकेले अपने नाम कर चुके हैं। कौन? पंकज आडवाणी। पंकज आडवाणी 5 बार नाम कर चुके हैं। और अगर बिलियर्ड से संबंधित बात करें बिलियर्ड से संबंधित बात करें तो पंकज आडवाणी अब तक 25 इंटरनेशनल अवार्ड जीत चुके हैं। 25 इंटरनेशनल टाइटल पंकज आडवाणी अपने नाम कर चुके हैं। One of the famous face है पंकज आडवाणी बिलियर्ड और स्नूकर से संबंधित। स्नूकर के भी ये नंबर वन प्लेयर है, ठीक है। अब तक पांच बार ये 150 अप खिताब ये ले जा चुके हैं और इस बार का खिताब भी यही लेकर जा चुके हैं, ठीक है। कहां पर की गई ये, कहां पर की गई ये प्रतियोगिता? ये वाली प्रतियोगिता की गई बच्चों कुआलालंपुर में। ये वाली प्रतियोगिता की गई कुआलालंपुर। और कुआलालंपुर किसकी कैपिटल है? कुआलालंपुर कैपिटल है मलेशिया की। मलेशिया की कैपिटल है कुआलालंपुर। <clears throat> इन्होंने जिस इंसान को हराया है वो भी एक इंडियन ही है। किसको हराया है इन्होंने? इन्होंने सौरभ कोठारी को हराया है। सौरभ कोठारी भी एक अच्छे प्लेयर है। इन्होंने सौरभ कोठारी को हराया है, एक इंडियन को ही हराया है। तो कैसे भी क्वेश्चन आ सकता है कि ये जो वर्ल्ड बिलियर्ड चैंपियनशिप 150 टाइटल हुआ है, कौन लेके गया है? पंकज आडवाणी। हराया किसको है? सौरभ कोठारी को। कहां पे हुआ ये? कुआलालंपुर में हुआ है इस बार। कुआलालंपुर कैपिटल है मलेशिया की। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। The Asian Football Confederation has announced that Asia Cup football tournament 2023 will be held in which of the following country? जो भी 2023 का एशिया कप होने वाला है वो कहां पर होगा? वो एशिया कप होगा कतर के अंदर। ध्यान रखना बच्चों, कतर के अंदर एक छोटा सा कंट्री, लेकिन आए दिन कोई ना कोई प्रतियोगिता इसके अंदर होती रहती है। कतर के अंदर होगा ये। एक मिनट। <clears throat> एशिया फुटबॉल कॉन्फेडरेशन ने कहा है कि जो एशियन कप होगा फुटबॉल टूर्नामेंट का, Asia cup football tournament 2023 Asian football परिसंघ के द्वारा एशियाई कप फुटबॉल टूर्नामेंट 2023 कहां पर किया जाएगा? यह करवाया जाएगा कतर के अंदर। कतर की राजधानी है दोहा। देखो पहले ये जो एशियन कप फुटबॉल टूर्नामेंट है ना, ये चीन में होने वाला था, लेकिन चीन ने अपना नाम वापस ले लिया। इसके बाद इसको होस्ट कराएगा कतर। कतर की राजधानी है दोहा। क्या राजधानी है कतर की? दोहा। दोहा इसकी राजधानी है भाई। और इसकी करेंसी का क्या नाम है? रियाल। रियाल इसकी करेंसी है, रियाल और दोहा। कतर की राजधानी दोहा है और कतर की करेंसी क्या है? रियाल। अब हम बात करते हैं एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन की। Asian football confederation AFC, Asian football confederation, Asian football confederation की स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी इसकी उन्नीस सौ चौवन के अंदर। देखो ध्यान से, इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवन के अंदर हुई है। कहां पर है इसका हेडक्वार्टर? कुआलालंपुर में। कुआलालंपुर।
कुआलालंपुर कहां पर है? मलेशिया में। एशियाई फुटबॉल परिसंघ या एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन उन्नीस सौ चौवन में स्थापना, कहां पर है हेडक्वार्टर? कुआलालंपुर। और कुआलालंपुर कहां मिलता है? मलेशिया में, ठीक है। इसके प्रेसिडेंट की अगर बात करें तो इसके प्रेसिडेंट या अध्यक्ष है सलमान खलीफा। इसके अध्यक्ष कौन है? सलमान खलीफा इसके अध्यक्ष है, पता रहना चाहिए चीज आपको। नेक्स्ट चलते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ। Who has scripted history in the ongoing Aim Chess Rapid Online Tournament? देखो एक ये जो चेस के प्रोग्राम है ना, ये ऑनलाइन भी होते हैं, आपने कई बार देखा होगा यूट्यूब पे ऑनलाइन बच्चे चेस खेलते रहते हैं, वहां पर ऊपर डार्क में वो सिस्टम चलता रहता है। ऑनलाइन चेस टूर्नामेंट हुआ था भाई, ध्यान से समझना है question. Online rapid online tournament defeated Magnus Carlsen. अभी अभी मैग्नस कार्लसन का जिक्र आया था। मैग्नस कार्लसन नॉर्वे के खिलाड़ी है, चेस के दुनिया के नंबर वन खिलाड़ी हैं। इस इंसान को ऑनलाइन टूर्नामेंट में हरा दिया है। किसने हरा दिया है? डी गुकेश ने। डी गुकेश ने इस इंसान को ऑनलाइन चेस टूर्नामेंट में हरा दिया गया है। डी गुकेश ने इसको हरा दिया गया है। डी गुकेश की उम्र कितनी है इस वक्त? डी गुकेश की उम्र है सोलह साल। और डी गुकेश भारत के साठवें ग्रांड मास्टर बने थे। डी गुकेश भारत के साठवें ग्रांड मास्टर बने थे। कब बने थे? दो हज़ार उन्नीस के अंदर। ध्यान से समझना, डी गुकेश भारत के साठवें ग्रांड मास्टर बने थे दो हज़ार उन्नीस के अंदर। उस वक्त इनकी उम्र केवल तेरह साल थी। देख रहे हो, उस वक्त इनकी उम्र तेरह साल थी, आज ये सोलह साल के हैं। और इन्होंने इस चैंपियन में online aim chess rapid tournament के अंदर इन्होंने मैग्नस कार्लसन को हरा दिया है बच्चों, ठीक है। <clears throat> अब तक कितने ग्रांड मास्टर इंडिया में बन चुके हैं यह भी आपको पता होना चाहिए। अब तक भारत में टोटल छिहत्तर ग्रांड मास्टर पैदा हो चुके हैं। जब तक हम आज ये वीडियो पढ़ रहे हैं तब तक हमारे पास अक्टूबर मंथ तक छिहत्तर ग्रांड मास्टर है टोटल, रट लेना, ठीक है। छिहत्तर ग्रांड मास्टर है। जो लेटेस्ट छिहत्तर नंबर के हैं वो है प्रणव आनंद। कौन है? प्रणव आनंद। प्रणव आनंद छिहत्तर नंबर के हैं लेटेस्ट में। प्रणव आनंद, प्रणव आनंद किस स्टेट से बिलोंग करते हैं? ये है बेंगलोर के। प्रणव आनंद है बेंगलोर के, ये छिहत्तरवें हैं। और टोटल कितने हैं अब तक? छिहत्तर ही पैदा हो चुके हैं, ठीक है। डी गुकेश कहां के थे? डी गुकेश है चेन्नई के। डी गुकेश है चेन्नई के।
<coughs> बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन <clears throat> देखो, which of the following pairs is not correctly matched, कौन सा पेयर करेक्टली मैच्ड नहीं हुआ है, ध्यान से देखना। छत्तीसवां नेशनल गेम, छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल कहां पे हुआ? गुजरात में, सूरत में, सही है। राजकोट में था, सूरत में था, गांधीनगर में था, अलग-अलग साइट में हुआ था, सही है। ये सूरत में भी हुआ था, ठीक है। फीफा अंडर 19, ये अंडर 19 नहीं है, ये अंडर 17 है। FIFA under 17 women world cup कहां पर होगा? भुवनेश्वर में, सही बात है, लेकिन ये तीन शहरों में होगा, ध्यान देना, अकेले भुवनेश्वर में नहीं हो रहा है, ये होगा भुवनेश्वर, गोवा और नवी मुंबई, तीन शहरों में होगा, भुवनेश्वर, गोवा और मुंबई, ये तीन शहरों में होने वाला है भाई, भुवनेश्वर, गोवा और भुवनेश्वर, गोवा और मुंबई में FIFA under 17 women's world cup, ठीक है। शिखा चौहान किस खेल से संबंधित है? भाई शिखा चौहान किस खेल से संबंधित है? ये गलत है, ये वुमन महिला कुश्ती नहीं करती है, ये है woman kayak, woman kayak, woman kayak है। कयाक का मतलब सिंगल आदमी, छोटी नाव होती है, उसमें बैठ के चप्पू चलाता है, एक तरफ से चप्पू चलाएगा, दूसरी तरफ से भी खुद ही चप्पू चलाएगा, ठीक है। चप्पू चलाने वाली छोटी नाव को कयाक कहा जाता है। तो शिखा चौहान किस खेल से संबंधित है? वुमन कयाक से संबंधित है। इसके बाद है हर्षदा गरुड़। हर्षदा गरुड़ क्रिकेट कैसे हो सकती है? नहीं, नाम ही इतना भारी है, ये क्रिकेटर तो हो नहीं सकती। ये क्या है? ये है भारोत्तोलक। क्या है ये? भारोत्तोलक। ये है वेट लिफ्टर, भारोत्तोलक है ये। क्या है? हर्षदा गरुड़ क्या है? भारोत्तोलक खेल से संबंधित है। शिखा चौहान किस खेल से संबंधित है? वुमन कयाक, चप्पू चलाने वाले नाव। FIFA under 17 world cup Bhubaneswar में होगा, बिल्कुल सही है, लेकिन गोवा और मुंबई में भी होगा। 36 नेशनल गेम सूरत में हुए हैं, बिल्कुल सूरत में हुए हैं, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आ जाओ भाई। Which of the following team state UT won the Raja Bhalindra Singh trophy? Raja Bhalindra Singh trophy concluded in 36 national games. देखो भाई, अभी अभी 36वें गेम फिनिश हुए हैं, गुजरात ने होस्ट किया था, पता होना चाहिए, आपके माइंड में होना चाहिए question. Raja Bhalindra Singh trophy, Raja Bhalindra Singh trophy, Raja Bhalindra Singh Patiala के राजकुमार थे, क्रिकेट से संबंधित थे। राजा भलिंद्रा सिंह पटियाला के राजकुमार थे, क्रिकेट खेलते थे। इनकी एक फेमस ट्रॉफी चलती है, राजा भलिंद्रा सिंह ट्रॉफी। ये किसको दी जाती है? ये दी जाती है एथलेट्स को। किसको दी जाती है? एथलेट्स को। इस बार ये ट्रॉफी कौन ले गया है? इस बार ये ट्रॉफी सर्विस ले गई है।
देखो <clears throat> बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन हमारे देश में, एक तो राज्यों के नाम पर टीम होती है और एक कुछ टीम एक्स्ट्रा भी होती है। जैसे आपने Railway टीम का नाम सुना होगा, वो उसकी अपनी टीम है। एक सर्विसेज नाम से भी एक टीम है, ये भी खेलती है। और इस बार राजा भलेंद्रा सिंह ट्रॉफी को सर्विसेज ले गया है भाई। सर्विसेज क्यों लेके गया है, उसके पीछे रीजन है। सर्विसेज ने जीते हैं इकसठ गोल्ड, सर्विसेज ने जीते हैं इकसठ स्वर्ण पदक। इकसठ स्वर्ण पदक जीतने के बाद सर्विस ने पैंतीस सिल्वर और बत्तीस ब्रॉन्ज, पैंतीस सिल्वर और बत्तीस ब्रॉन्ज, रजत और कांस्य। सर्विस ने छत्तीस, छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल जो कि गुजरात में आयोजित हुए हैं, वहां पर क्या-क्या जीता है? इकसठ गोल्ड जीते हैं, पैंतीस सिल्वर जीते और बत्तीस ब्रॉन्ज, टोटल एक सौ अट्ठाईस गोल्ड जीत, मतलब टोटल एक सौ अट्ठाईस इन्होंने मेडल जीते हैं। तो बताओ ये इस ट्रॉफी को लेके जाएगा या नहीं? तो राजा भलेंद्रा सिंह ट्रॉफी इस बार राष्ट्रीय खेल होने पर किसको दी गई है? सर्विसेज ले गया है। सर्विसेज अपने आप में एक ग्रुप है जो सब तरीके के एथलेटिक्स खुलाता है और सर्विसेज इस ट्रॉफी को चार बार ले गया है। ये फोर्थ टाइम है जब सर्विसेज राजा भलेंद्रा सिंह ट्रॉफी को अपने नाम कर रहा है, चौथी बार राजा भलेंद्रा सिंह को अपने नाम कर रहा है। ठीक है, अब अगर हमें यह तो पता है कि कौन सी टीम इसको लेके गई है सर्विस, लेकिन अगर एग्जाम में आपसे यह पूछ लेगा कि इंडिविजुअल को, एक इंसान की अगर बात करें तो उसको कौन सा मिली है। अगर हम मेंस की बात करें, इंडिविजुअल मेंस की एक इंसान को मिली है, वह है साजन प्रकाश। पुरुष में देखो, मेंस में अभी अभी साजन प्रकाश का जिक्र आया था, अभी अभी साजन प्रकाश का जिक्र आया था, जिन्होंने आठ आठ मेडल जीते हैं, पांच गोल्ड जीते थे, दो सिल्वर जीते थे और एक क्या जीता था, कांस्य पदक। साजन प्रकाश किससे है संबंधित है? तैराकी से संबंधित है। तो पुरुषों में राजा भलेंद्रा सिंह ट्रॉफी किसको मिली है? साजन प्रकाश में। महिलाओं में हसीका रामचंद्रन, महिलाओं में मिली है हसीका, हसीका रामचंद्रन। हसीका रामचंद्रन भी तैराक है बेटा, ध्यान रखना, यह भी तैराकी से संबंधित है। हसीका रामचंद्रन भी तैराकी से संबंधित है। तो अगर मैं बात करूं राजा भलेंद्रा सिंह ट्रॉफी छत्तीस राष्ट्रीय खेल, छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल के बाद, तो टीम कौन सी है? सर्विसेज लेके गई है, चार बार लेके जा चुकी है। ठीक है, उसके बाद इंडिविजुअल एक इंसान की बात करें तो यह किसको दी गई है? साजन प्रकाश को, जो तैराक से संबंधित है, और महिलाओं में हसीका रामचंद्रन को दी गई है, यह भी एक तैराक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलो भाई। अब इसके बाद देखते हैं कुछ क्वेश्चन एक्स्ट्रा मिसलेनियस। आ जाओ, मिसलेनियस का मतलब होता है विविध।
विविध मतलब किसी भी सेक्टर से क्वेश्चन हो सकते हैं, मिसलेनियस का मतलब यह होता है। <clears throat> क्वेश्चन नंबर पिचासी, which state won the first prize under the large state? बड़े राज्यों की बात कर रही है। बड़े राज्यों में स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण, स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2022 किसको मिला है? स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण बड़े राज्यों में किसको मिला है? यह मिला है तेलंगाना को। बड़े राज्य, बड़े राज्य में तेलंगाना, बड़े राज्यों में स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण किसको मिला है 2022 अवार्ड? यह मिला है तेलंगाना को। लेकिन दूसरा और तीसरा भी हमें पता होना चाहिए। दूसरा मिला है हरियाणा को और तीसरा मिला है तमिलनाडु को। लेकिन हमें यह तो पता है कि बड़े राज्यों में इसको मिला है, बाय चांस क्वेश्चन आ गया कि छोटे राज्यों में किसको मिला, तब हम क्या करेंगे? तो हमें छोटे राज्यों का भी पता होना चाहिए। तो स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण अवार्ड छोटे राज्यों में अंडमान निकोबार, यहां मैं लिख रहा हूं छोटे राज्य या केंद्र शासित प्रदेश, छोटे राज्य केंद्र शासित प्रदेश, एक तरफ बड़े राज्य। भाई बड़े राज्य की पॉपुलेशन ज्यादा है, रिसोर्सेज ज्यादा है, उनको छोटे राज्य के साथ आप कैसे मिला सकते हैं? तो छोटे राज्य को अलग कैटेगरी में दिया जाता है। छोटे राज्यों में सबसे पहले मिला ये अंडमान निकोबार को, अंडमान और निकोबार को। दूसरे नंबर पे दमन दीव एंड दादर नगर हवेली, दमन दीव एंड दादर नगर हवेली दूसरे नंबर पे मिला है। और तीसरे नंबर पे है सिक्किम, ये आपको पता होना चाहिए, सिक्किम। चलिए बच्चों नेक्स्ट चलते हैं। <clears throat> The Nobel prize for chemistry 2022 is being shared by तीन साइंटिस्टों को। केमिस्ट्री का नोबेल प्राइज तीन साइंटिस्टों को मिला है, आपको उनका नाम भी याद होना चाहिए। पहले इंसान है कैरोलिन बर्टोजी, पहले इंसान है कैरोलिन बर्टोजी, दूसरे हैं मार्टिन मेल्डल, मार्टिन मेल्डल और तीसरे हैं बैरी शार्पलेस, बैरी शार्पलेस। तीनों के नाम याद रखना बच्चों, कैरोलिन बर्टोजी, मॉर्टिन मेंडल और बैरी शार्पलेस द्वारा किस चीज के लिए दिया गया केमिस्ट्री अवार्ड? इस बार दिया गया है क्लिक केमिस्ट्री के लिए। इन तीनों वैज्ञानिकों को क्लिक केमिस्ट्री के लिए यह अवार्ड दिया गया है। क्लिक केमिस्ट्री का मतलब होता है ऐसी रासायनिक क्रियाएं, मतलब तुरंत रासायनिक क्रिया करवाओ तुरंत रिजल्ट मिले। जैसे हम बोलते हैं ना क्लिक करते ही काम होना चाहिए, इसलिए क्लिक केमिस्ट्री के लिए इन लोगों को अवार्ड मिला है, यह आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आ जाओ बच्चों, who has been appointed as the chairperson of the air transport committee? Air transport committee किसकी? यूनाइटेड नेशंस की। यूनाइटेड नेशंस की, संयुक्त राष्ट्र की air transport committee of international civil aviation organisation. तो यूनाइटेड नेशंस की वायु परिवहन समिति का अध्यक्ष किसे चुना गया है? एक हमारी भारतीय महिला है जिसका नाम है शेफाली तुनेजा।
सैफाली जुनेजा को इस बार क्या चुना गया है? चेयरमैन चुना गया है वायु परिवहन समिति का। किसको चुना गया है? सैफाली जुनेजा को। ठीक है, इसके बाद हम बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है भाई? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आ जाओ। हाँ, which of the following Indian movie has been awarded the best international film award at the Saturn award 2022? Saturn award 2022 ये फिफ्टियथ अवार्ड था। सैटर्न अवार्ड 2022 50वें नंबर का अवार्ड था। किस फिल्म को मिला होगा ये अवार्ड? आपको पता है ये मिला है आर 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 को, rise roar revolt. R R R की फुल फॉर्म भी पता होनी चाहिए। आर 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 की फुल फॉर्म है rise, R O A R roar और रिवोल्ट, राइज रोर रिवोल्ट। इसके अलावा इसकी एक फॉर्म और होती है R R R, R for Rajamouli इसके डायरेक्टर है, आर फॉर राजामौली इसके डायरेक्टर है, R for Ramcharan lead actor में है रामचरण। इसके अलावा आर फॉर रामा राव जो जूनियर एनटीआर है, फेमस सुपरस्टार है साउथ के, उनका ओरिजिनल नाम है रामा राव। ठीक है, तो आर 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 का मतलब राजामौली, रामचरण, रामा राव, या आर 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 का मतलब राय रोर रिवोल्ट। तो 50 सैटर्न अवार्ड, फिफ्टियथ सैटर्न अवार्ड किसको मिला है? आर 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 को, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट चलते हैं। Which institution won the National Intellectual Property Award? National Intellectual Property Award, राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार। राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार किसको मिला है? आईआईटी मद्रास को मिला है राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा अवार्ड। अब अगर यहां पर आईआईटी मद्रास का जिक्र आया है तो आपको यह भी पता होना चाहिए कि आईआईटी मद्रास की स्थापना कब हुई? 1959। आईआईटी मद्रास की स्थापना हुई है 1959 है। इसके चेयरमैन है पवन कुमार गोयनका, चेयरमैन पवन कुमार गोयनका, पवन कुमार गोयनका। आईआईटी मद्रास ने जीता राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार 2021। ठीक है, 1959 में बनी थी और पवन कुमार गोयनका इसके चेयरमैन है, पता होना चाहिए। Name the author of the book. एक बुक लिखी गई है जिसका नाम है Delhi university celebrating 100 glorious years. Delhi university को बने हुए भाई 100 वर्ष पूरे हो गए हैं। ठीक है, ये 101 कौन लिखा है? 100 वर्ष है भाई ये। ठीक है, दिल्ली विश्वविद्यालय सेलिब्रेटिंग 100 ग्लोरियस ईयर्स नाम पुस्तक किसने छापी है? इस पुस्तक को लिखा गया है हरदीप सिंह पुरी के द्वारा। हरदीप सिंह पुरी हमारे जो पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्री हैं, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री भी है और आवास और शहरी मंत्री भी है। मैं लिख देता हूं यहां पर दो कार्यालय उन्होंने संभाला है, पेट्रोलियम एवं पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्री भी है और शहरी एवं आवास मंत्री भी है। शहरी एवं शहरी एवं आवास मंत्री है, दो दो इनके पास क्या है, मंत्रालय है। हरदीप सिंह पुरी ने, अगर यहां पर दिल्ली यूनिवर्सिटी का जिक्र आया है तो दिल्ली यूनिवर्सिटी की स्थापना कब हुई थी? 1922 में। देखना भाई, दिल्ली यूनिवर्सिटी की स्थापना, दिल्ली यूनिवर्सिटी की स्थापना 1922 में, पता होना चाहिए। इस साल दिल्ली को बने हुए 100 साल हो गए। तो एक बुक लिखी है, उस बुक का नाम क्या है? Delhi university celebrating 100 glorious years. Delhi विश्वविद्यालय सेलिब्रेटिंग 100 ग्लोरियस ईयर्स किसने लिखी है? हमारे जो केंद्रीय मंत्री है हरदीप सिंह पुरी, ठीक है, हरदीप सिंह पुरी ने लिखी है। और इस वक्त जो दिल्ली यूनिवर्सिटी है इसके चेयरमैन कौन है? दिल्ली यूनिवर्सिटी के चेयरमैन है पवन कुमार गोयनका। दिल्ली, सॉरी, वो तो आईआईटी मद्रास के चेयरमैन है, दिल्ली यूनिवर्सिटी के चेयरमैन है वीपी। मतलब देखो, हमारे जो उपराष्ट्रपति होते हैं वो ही अपने पद के अनुसार दिल्ली के क्या होते हैं, चांसलर होते हैं। तो हमारी जो दिल्ली विश्वविद्यालय है उसके जो चांसलर हैं या चेयरमैन है वो कौन है? हमारे उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति। वाइस प्रेसिडेंट कौन है? जगदीप धनखड़। जगदीप धनखड़ जो कि हमारे चौदहवें उपराष्ट्रपति है। देखो, आपने देखा होगा जब हम राज्यपाल पढ़ते हैं तो राज्यपाल अपने पद के अनुसार उस राज्य की जो विश्वविद्यालय है उसका चांसलर होता है। वैसे हमारे जो केंद्र है दिल्ली, उसका जो चांसलर है दिल्ली यूनिवर्सिटी का, वो है हमारे उपराष्ट्रपति। उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ बाईस में बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाओ। Which Indian city has won the World Green City Award 2022? World Green City Award 2022 किसने जीता है? वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2022 जीता है हैदराबाद ने। हैदराबाद किसकी राजधानी है? तेलंगाना की। हैदराबाद किसकी राजधानी है? तेलंगाना की। ठीक है, हैदराबाद के चीफ मिनिस्टर कौन है? हैदराबाद के चीफ मिनिस्टर है के चंद्रशेखर राव। ठीक है, हैदराबाद को मिला है वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2022। Consider the following statement regarding confused mind story book. एक कंफ्यूज्ड माइंड स्टोरी बुक आई है, इस कंफ्यूज्ड माइंड स्टोरी बुक को देखते हैं। Sahil Seth launched his book title as confused mind. Sahil Seth ने एक कंफ्यूज्ड माइंड स्टोरी नाम से अपनी बुक को लॉन्च किया है। बिल्कुल सही, साहिल सेठ क्या है, इसके लेखक हैं। साहिल सेठ क्या है, इस किताब के लेखक। दूसरा पॉइंट देखो, the book was launched in the presence of union health minister Shri Mansukh Mandaviya. यह भी बिल्कुल सही बात है, इन्होंने ये बुक लिखी है। और मनसुख मंडाविया, मनसुख मंडाविया को है ना हमारे स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया।
मनसुख मंडाविया। मनसुख मंडाविया हमारे स्वास्थ्य मंत्री है, इन्होंने बुक लॉन्च किया। लिखा किसने है? साहिल सेठ ने। Which city has been named the first in the Swachh Survekshan award? वहां पर स्वच्छ सर्वेक्षण अवार्ड ग्रामीण देखा था हमने, स्वच्छ सर्वेक्षण अवार्ड ग्रामीण देखा था, उसमें नंबर वन कौन था? तेलंगाना। लेकिन यहां पर सिटी की बात की गई है, स्वच्छ सर्वेक्षण अवार्ड 2022 सिटी किसने जीता है ये अवार्ड? ये लगातार इंदौर ही जीत रही है बहुत दिनों से, मतलब इंदौर ही मध्य प्रदेश की एक सिटी है इंदौर, ये लगातार इस अवार्ड को जीत चुकी है और ये जीत चुकी है छह बार। अब तक इंदौर छह बार ये अवार्ड जीत चुकी है। कौन सा अवार्ड? तो पहले नंबर पे आ जाएगा इंदौर, पहले नंबर पे इंदौर, फिर सूरत और फिर इंदौर, सूरत और तीसरे नंबर पे नवी मुंबई। इंदौर है मध्य प्रदेश में, सूरत है गुजरात में और नवी मुंबई है महाराष्ट्र के अंदर। किसने जीता है? इंदौर ने। इंदौर के बाद सूरत और सूरत के बाद नवी मुंबई ने। नेक्स्ट चलते हैं। Which of the following disease has won the most popular GI tag award? GI tag award in the food item category. निम्नलिखित में से किस व्यंजन ने खाद्य पदार्थ श्रेणी में, खाने पीने के पदार्थ होते हैं उनमें जीआई टैग जीता है? यह जीता है हैदराबादी हलीम ने। हैदराबादी हलीम ने, हैदराबादी हलीम ने यह अवार्ड जीता है। किसके रेस्पेक्ट में जीता है? देखो यहां पर कितने खतरनाक खतरनाक नाम है। एक तो है रतलामी सेव, ठीक है, इसके बाद है रसगुल्ला, इसके बाद है बीकानेरी भुजिया। इन सबको हराकर जो हैदराबादी हलीम है इसने जीआई टैग जीता है। अब तक भारत में टोटल कितने जीआई टैग है? भारत में अब तक 370 चीजों को जीआई टैग मिल चुका है, 370 प्रोडक्ट को जीआई टैग मिल चुका है। इसके अंदर कौन-कौन से प्रोडक्ट शामिल है? देखो, कृषि से संबंधित, कृषि से संबंधित, एग्रीकल्चर से संबंधित, खाने पीने के व्यंजन से संबंधित, इसके अलावा हैंडी हैंडीक्राफ्ट, हस्तशिल्प, हाथ से बनाने वाली चीजें जो हम बुनते हैं, इसके अलावा कुछ इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट, इनके लिए जीआई टैग दिया जाता है। टोटल 370 जीआई टैग है। जब तक आप ये वीडियो देख रहे हैं, इसके बाद बढ़ेंगे तो आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। Next question, which city was host of the General Assembly of International Criminal Police Organisation? International मतलब जिसको शॉर्ट में हम इंटरपोल बोलते हैं, अंतरराष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन, अंतरराष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन की एक जनरल असेंबली हुई थी। इसको किसने मेजबानी की है? इसकी मेजबानी की है भारत ने। इसकी मेजबानी की गई है भारत के द्वारा। भारत ने इसकी मेजबानी की है। और ये कौन सी असेंबली थी? ये थी नाइनटीथ ये नब्बे नब्बेवीं मतलब नाइनटीथ असेंबली थी किसकी? इंटरपोल की। किसने इसको होस्ट किया है? भारत ने इसको होस्ट किया है। इंटरपोल कब बना था यह भी आपको पता होना चाहिए। इंटरपोल कब बना था यह भी आपको पता होना चाहिए। इंटरपोल की स्थापना हुई थी 1923 में। ध्यान देना बच्चों, 1923 में इंटरपोल की स्थापना हुई थी। 1923 में हेडक्वार्टर है लियोन में। कहां पर है? लियोन। लियोन में इसका हेडक्वार्टर है और इसके जो मेंबर कंट्रीज है वो 195 है। लियोन पड़ता है फ्रांस में। मेंबर कंट्रीज सदस्य देश कितने हैं? 195, और पूरी दुनिया में एक सौ पचानवे देश ही पाए जाते हैं। वैसे एक सौ पचानवे से ज्यादा भी है, लेकिन जो रिकॉग्निशन है वो एक सौ पचानवे देशों की है। टोटल एक सौ पचानवे देश इस दुनिया में है और उन्होंने इसके सदस्यता ग्रहण कर रखी है। 1923 में बना था, लियोन में हेडक्वार्टर है। भारत ने यहां पर इसको होस्ट किया है, यह आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलो बच्चों। Who has released a book titled Pandemic Disruption? Pandemic Disruption and Odisha Lessons in Governance, मतलब महामारी व्यवधान और शासन में उड़ीसा के सबक। शासन में उड़ीसा के उड़ीसा के सबक किसने लॉन्च किया ये? इसको लॉन्च किया है नवीन पटनायक। नवीन पटनायक कौन है? चीफ मिनिस्टर है कहां के? ओडिशा के। इस बुक को लॉन्च किया गया है नवीन पटनायक के द्वारा, ठीक है, उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर है। लेकिन इसको लिखा किसने है? हमारे राज्यसभा के एक एमपी है, राज्यसभा के एक एमपी है, उसका नाम है अमर पटनायक। राज्यसभा के एमपी इसके लेखक है बुक के। अमर पटनायक ने बुक लिखी है और इसको लॉन्च करवाया है नवीन पटनायक के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। 97, which has been named as the FIH player of the year award, मतलब हॉकी का player of the year award किसको दिया है मेंस कैटेगरी के अंदर? यह दिया गया है हरमनप्रीत सिंह को। हरमनप्रीत सिंह को दिया गया है एफआईएच मेंस कैटेगरी में। मेंस में दिया गया है हरमनप्रीत कौर। हरमनप्रीत सिंह है, कौर नहीं है, कौर लड़कियां लगाती है। हरमनप्रीत सिंह। अगर वुमेन्स की बात कर लें भाई, ये तो यहां पे क्वेश्चन है कि मेंस को कब मिला, लेकिन अगर हम वुमेन्स की बात करें तो यह है फेलिस एल्बर। फेलिस एल्बर, Felis Alber hockey में player of the year award men's में मिला है हरमनप्रीत सिंह, भारत के डिफेंडर हैं, और वुमेन्स में मिला है फेलिक एल्बर, यह है नीदरलैंड की। फेलिस एल्बर है नीदरलैंड की, ठीक है। हमारे जो हॉकी के जो कैप्टन है वो है मनप्रीत सिंह। मनप्रीत सिंह हमारे पुरुष हॉकी टीम के कप्तान है, और वुमन हॉकी टीम की कप्तान कौन है? यह है सविता पूनिया। सविता पूनिया, ये पुरुष और ये महिला। भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कप्तान मनप्रीत सिंह, भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान सविता पूनिया। और यहां पर अवार्ड किसको मिला है ईयर का? यह मिला है हरमनप्रीत सिंह को, और यहां पर लेडीज में मिला है फेलिस एल्बर, नीदरलैंड की है ये। नेक्स्ट बात करते हैं, who has won the British Booker Prize 2022 for fiction for his work the Seven Moons of Maali Almeida. The Seven Moons of Maali Almeida के लिए बुकर अवार्ड दिया जाता है लेखकों को, यह मिला है शेहान करुणातिलका। शेहान करुणातिलका किस देश की है? श्रीलंका की, हमारी पड़ोसी देश की है, श्रीलंका की है। 2022 का, 2022 का जो बुकर प्राइज है, ब्रिटेन देता है बुकर प्राइज। क्या बुक लिखी है उन्होंने? The Seven Moon of Maali, the Seven Months of Maali Almeida, ये मिला है सेहान करुणातिलका को, और ये श्रीलंका की है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलो, which state celebrate the Bhed Mata Mela fair annually. देखो भेड़ माता फेला भरता है गुजरात के अंदर, नाम है भेड़ माता मेला, लेकिन यहां पर ऊंट आते हैं। भेड़ माता मेला गुजरात, भेड़ माता मेला गुजरात में भरा है। यहां पर आते हैं ऊंट, क्या कैमल्स, कैमल या ऊंट आते हैं यहां पर, लेकिन नाम क्या है? भेड़ माता मेला। भेड़ माता नाम की देवी माता है, वहां पर हर साल ये मेला भरता है। और भरता कहाँ है? रण ऑफ कच्छ में, कच्छ का रण। देखो कच्छ के रण के बारे में एक बात, यहीं पर भुज पड़ता है, भुज यहीं पर पड़ता है कच्छ ऑफ रण के अंदर। जो अजय देवगन की मूवी आई थी भुज, वो भुज यहीं पर पड़ता है कच्छ में। कच्छ डिस्ट्रिक्ट का नाम है और भुज क्या है, वहां की एक म्युनिसिपालिटी है, ठीक है। <clears throat> रण ऑफ कच्छ को कहा जाता है भारत का सफेद रेगिस्तान, व्हाइट डेजर्ट ऑफ इंडिया कहा जाता है रण ऑफ कच्छ को। लिख लेना, white desert of India, Rann of Kutch, Bhed Mata Mela Gujarat में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, Who among the following has been appointed as the Defense Secretary in Government of India in October 2022? हमारे नए डिफेंस रक्षा सचिव बनाए गए हैं किसको? अरमाने गिरधर को। अरमाने गिरधर हमारे नए रक्षा सचिव है। और संजय मल्होत्रा, संजय मल्होत्रा को बनाया गया है, क्या बनाया गया है? राजस्व सचिव। राजस्व सचिव या रेवेन्यू सेक्रेटरी या राजस्व सचिव बनाया गया संजय मल्होत्रा को। और अरमाने गिरधर को बनाया गया है, क्या बनाया गया है? डिफेंस सेक्रेटरी बनाया गया है। तो यह आपको पता होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद आज का सेशन बेटा खत्म होता है, लेकिन आज का सेशन आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट था आप इस सेशन को पढ़ने के बाद पता करोगे कितनी गहराई तक ये सेशन था। इसमें से आपको 4 या 5 क्वेश्चन, आपकी कोई भी एग्जाम हो, अभी 15 या 10 दिन बाद SSC cgl की एग्जाम आने वाली है, 4 या 5 क्वेश्चन यहां से मिलने वाले हैं। प्रत्येक 15 दिन में आपको ये वाली सीरीज मिलने वाली है। आपका एक भी क्वेश्चन करंट अफेयर का छूटना नहीं चाहिए, क्योंकि धीरे-धीरे कमीशन क्या करता है, वो बढ़ा रहा है करंट अफेयर के क्वेश्चनों की संख्या, क्योंकि बच्चे पढ़ी हुई जो फिक्स चीजें हैं उनको रट के चला जाता है, लेकिन करंट अफेयर का पोर्शन धीरे-धीरे इंक्रीज होता जाता है। तो अच्छे से तैयारी करना, पेन और कॉपी उठाना जब आप सेशन स्टार्ट करो, प्रत्येक चीज को लिखते जाना, ठीक है। आज के लिए इतना ही करते हैं, धन्यवाद बच्चों, गॉड ब्लेस यू।